Hello everyone, welcome to O Level G S Adda YouTube channel. आज आपकी सेकेंड मैराथन क्लास है for module code M one R five information technology tools and network basics. तो इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे टॉप एमसीक्यूज़ जो आपके पेपर के लिए काफ़ी हेल्पफुल है और आपका जो एग्ज़ाम है वो थर्टीन सितंबर को शेड्यूल्ड है, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे ये सारे एमसीक्यूज़, आपके पूरे सिलेबस को रिवाइज़ कराने में आपको हेल्प करेंगे। ठीक है, कल हमारी module code M two R five web designing and publishing के लिए मैराथन क्लास हो चुकी है, उसको ध्यान से देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने उसमें करवाए थे और उस क्लास का जो लिंक है वो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और साथ ही साथ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे ताकि आप उस क्लास को भी देख लो। ठीक है, अगर आप पहली बार आए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो O level G S Adda YouTube channel को। अब एक चीज़ और, इन एमसीक्यूज़ के साथ आपको गेस्ट पेपर्स भी काफ़ी हेल्प करेंगे। ये गेस्ट पेपर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एकदम एग्जाम पैटर्न पर बने हुए हैं। आपके वही चालीस मार्क्स ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और साठ मार्क्स डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस। फीचर्स क्या है इसके, हिंदी और इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल है विद आंसर कीज और हर मॉड्यूल के दो दो पेपर्स अवेलेबल है। यहाँ पे ये नंबर है, आप बात करके गेस्ट पेपर्स को ले सकते हो because and time पे आपको जितना हो सके क्वेश्चंस और गेस्ट पेपर्स को सॉल्व करना चाहिए, काफ़ी हेल्प मिलती है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर वन की, निम्न में से कौन रैम नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है P RAM, D RAM, flash या फिर एस रैम। इनमें से कौन सा रैम का टाइप नहीं है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे आपका जो डी रैम है ये आपका होता है डायनामिक रैम और रैम की फुल फॉर्म क्या होती है, random access memory. I hope आप सब जानते हो ये बात तो। ठीक है, रैम और रोम आपके दो टाइप्स की प्राइमरी मेमोरी होती है। रैम आपकी कौन सी मेमोरी होती है, प्राइमरी मेमोरी। हमारे कंप्यूटर सिस्टम में दो टाइप की मेमोरी होती है, प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी। जो रैम है और रोम है वो दोनों ही प्राइमरी मेमोरी के अंडर आती है, जिसमें रैम को हम मेन मेमोरी भी कहते हैं। ठीक है, ये प्राइमरी तो है ही, इसे मेन मेमोरी भी कहते हैं। अब इसके टाइप्स होते हैं दो, जो इसके मेन टाइप्स है वो है इसका D RAM and S RAM. तो डी रैम और एस रैम आपके रैम के इम्पॉर्टेंट टाइप्स हैं, जहाँ पे डी रैम का मतलब है डायनामिक रैम और रैम क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका होता है डायनामिक रैम और एस रैम आपका होता है स्टैटिक रैम।
ठीक है। अब इसके बाद जो फ्लैश है, फ्लैश मेमोरी भी आपकी रैम की तरह ही काम करती है। जैसे कि मान लो जैसे आपकी पेन ड्राइव्स वगैरह होती है, वो वाली बात है यहाँ पे। अब यहाँ पर जो पी रैम है ना, ये कोई आपकी रैम नहीं होती है। पी रोम होती है लेकिन पी रैम नहीं होती है। रोम के भी बहुत से टाइप होते हैं, ठीक है। पी रोम हो गया, ई पी रोम हो गया, ई ई पी रोम हो गया, ठीक है। तो ये सारे टाइप्स हैं आपके रोम के, लेकिन पी रैम कुछ नहीं होता। यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, इसकी है erasable programmable read only memory, और इसकी है electrically erasable programmable read only memory, ठीक है। तो इस तरीके से हमने तीनों की फुल फॉर्म भी देख ली। ये आपके रोम के पार्ट्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इसका आंसर बनेगा option number A P RAM, because P RAM कोई रैम नहीं होती, बाकी सारे ऑप्शंस आपके सही हैं। Next question is question number second, किस मेमोरी में रखा डेटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है, ठीक है। कौन सी ऐसी मेमोरी है जिसमें लाइट के जाते ही जो डेटा है वो सारा डिस्ट्रॉय हो जाता है? रैम, फ्लॉपी, सी डी या फिर डिस्क। तो यहाँ पे इसका आंसर है रैम, ठीक है। रैम को हम बोलते हैं क्या? रैम को हम बोलते हैं वॉलेटाइल मेमोरी। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वर्ड है आपके लिए, वॉलेटाइल मेमोरी। मतलब लाइट जैसे आपकी जाएगी, जो भी डेटा, जो भी वर्क आप कर रहे हो वो इसमें सेव है, वो सब क्या हो जाएगा, इरेज, अगर आपने उसको सेव नहीं किया है तो, ठीक है। और अगर बात करें रोम की, तो रोम क्या होती है आपकी? Non volatile memory. क्या होती है? Non volatile memory. Clear हो गया। नेक्स्ट, तो इसका आंसर बनेगा रैम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का जनक किसे कहा गया है? Who is the father of computer? Bill Gates, Charles Babbage, Blaise Pascal या फिर जोसेफ जैक्योर्ड। तो यहाँ पे इनका आंसर क्या बनेगा? यहाँ पे इसका आंसर है चार्ल्स बेबेज, ठीक है। चार्ल्स बेबेज आपके फादर ऑफ कंप्यूटर है, आप सब लोग जानते हो। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? माउस, कीबोर्ड, स्कैनर या फिर सब। इनपुट डिवाइस आपसे यहाँ पे पूछे हैं, कौन से आपके इनपुट डिवाइस है? माउस इनपुट डिवाइस है, बिल्कुल, कीबोर्ड भी है, स्कैनर भी है। तो यहाँ पे इसका आंसर है ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। स्कैनर क्या होता है आप जानते हो ना, आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है हार्ड कॉपी, उनको सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं स्कैनर का, ठीक है।
नेक्स्ट देखो यहाँ पे I P चिपो आई सी चिप्स का निर्माण किया जाता है फाइबर से, सेमीकंडक्टर से, प्लास्टिक से या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो जो आपका माइक्रो प्रोसेसर होता है जिसे हम बोलते हैं आई फाइव है, आई सेवन है, वो आपका आई सी से मिलके बनता है। और जो आपकी आई सीज है ना वो किससे मिलके बनती है? सेमीकंडक्टर से, ठीक है, जिसमें कि सिलिकॉन और जर्मेनियम, इन दोनों सेमीकंडक्टर का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर बनेगा सेमीकंडक्टर। आईसी चिप्स आपकी बनती है सेमीकंडक्टर से, ठीक है, प्लास्टिक से नहीं बनती है, फाइबर से नहीं बनती है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, ट्रांजिस्टराइज्ड कंप्यूटर किस पीढ़ी में परिचित हुए थे? जिन कंप्यूटर्स में ट्रांजिस्टर्स का इस्तेमाल होना शुरू हो गया था वो कंप्यूटर किस जनरेशन के कंप्यूटर्स थे? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? सेकंड जनरेशन, ठीक है। फर्स्ट में क्या था आपका? वैक्यूम ट्यूब्स, सेकंड में आ गया ट्रांजिस्टर्स, और आगे हम आगे पढ़ेंगे अभी। Next is C D ROM device में किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? सी डी रोम में, सी डी रोम मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क रोम में किस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है? मैकेनिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल, ऑप्टिकल फाइबर या फिर ऑप्टिकल। तो यहाँ पे ऑप्टिकल का यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये आपकी ऑप्टिकल डिस्क के अंदर आती है आपकी कौन सी? C D ROM. Clear हो गया। नेक्स्ट is, यहाँ पे इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ईथरनेट संबंधित है, ईथरनेट किससे रिलेटेड है? लैन से, वैन से, मैन से या फिर रैन से? LAN is local area network, local area network. W A N is wide area network, MAN is metropolitan area network, metropolitan area network. तो यहाँ पे पूछा गया है ईथरनेट किससे रिलेटेड है, तो आप सब लोग जानते हैं Ethernet is related to LAN, ठीक है। ईथरनेट आपका स्मॉल एरिया के लिए अवेलेबल होता है, मतलब इसकी रेंज स्मॉल होती है विद इन अ लैब और विद इन अ होम, तो इसमें हम लैन का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, ओ सी आर का पूर्ण रूप क्या है? यहाँ पे आपसे ओ सी आर की फुल फॉर्म पूछी है, optical character rendering, optical character recognition, optical C P U recognition, optical C P U recognition या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इसका आंसर है option number B, optical character recognition. ठीक है, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? आपको ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन, आउटपुट डिवाइस नहीं है। प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर या फिर टच स्क्रीन, इसमें से कौन सा आपका आउटपुट डिवाइस नहीं है? देखो यहाँ पे plotter is output device, printer is output device और आपका जो होता है मॉनिटर, ये भी आपका आउटपुट डिवाइस आप जानते हो। लेकिन टच स्क्रीन जो है ना, ये आपका आउटपुट और इनपुट दोनों के अंदर आता है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे जो रॉन्ग है वो आपका डी होगा। क्लियर हो गया? इन सारे ऑप्शंस में से जो रॉन्ग है वो आपका टच स्क्रीन है। हालांकि टच स्क्रीन आपका इनपुट भी होता है और आउटपुट की तरह भी काम करता है। नेक्स्ट is processor के तीन प्रमुख भाग है। प्रोसेसर मतलब सीपीयू। सीपीयू के तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स कौन से हैं, आपको यहाँ पे ये बताना है। A L U control unit register, A L U control unit RAM, cache control unit register. ये कैश नहीं है, ये कैशे है, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, ये इस तरीके से कैशे है, बोलते हैं इसे कैश ही है बट ऐसे लिखते हैं। ठीक है, फिर आपका रैम, रोम और सी डी रोम, इनमें से कौन से तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स है आपके सीपीयू के? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का answer option number A, A L U arithmetic logical unit, control unit and registers, ये आपके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं आपके सीपीयू के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, लिनक्स किस किस्म का सॉफ्टवेयर है? शेयरवेयर, कमर्शियल, प्रायोरिटी या फिर ओपन सोर्स। तो यहाँ पे इसका आंसर बनेगा ओपन सोर्स। आप सब लोग जानते हो Linux is a open source operating system. मतलब क्या ओपन सोर्स का, कि इसका जो सोर्स कोड होता है ना, सोर्स कोड वो अवेलेबल होता है, मतलब कोई भी यूज़र उसके सोर्स कोड में चेंजेस करके एक नया फ्लेवर लिनक्स का क्रिएट कर सकता है, इसे इसीलिए ओपन सोर्स कहते हैं। ठीक है, और ये आपका क्या है, एक टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट is I सी का निर्माण किसने किया था? Who was the father of I C? Jack Kilby नहीं है, किलबी है। ठीक है, Jack Kilby, Bill Gates, Mark Anderson या फिर हरमन हॉलरिथ। तो यहाँ पे इसका आंसर बनेगा जैक किल्बी। ठीक है, आईसी का निर्माण किया था जैक किल्बी ने। और अगर आपसे पूछते हैं हरमन हॉलरिथ ने क्या किया था, तो इन्होंने किया था पंच्ड कार्ड्स। ठीक है, पंच्ड कार्ड्स के ये फादर कहलाते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है ये। पंच्ड कार्ड्स क्या होते हैं आप जानते हो। फर्स्ट और सेकंड जनरेशन में जो इनपुट और आउटपुट के लिए डिवाइस का इस्तेमाल करते थे that was punched cards. ठीक है, पहले आपके पास माउस, कीबोर्ड नहीं होते थे, हमारे पास क्या होता था, पंच्ड कार्ड्स। ठीक है, Next is artificial intelligence किस जनरेशन से संबंधित है? सिक्स्थ, फिफ्थ, फर्स्ट या फिर थर्ड। तो यहाँ पे इसका आंसर है फिफ्थ जनरेशन। सिक्स्थ तो अभी आई ही नहीं है, फर्स्ट तो बहुत पुरानी हो गई और थर्ड भी नहीं है। इसका आंसर क्या है आपका? Fifth generation. यहाँ पे हम बात करते हैं आपके ए आई की, आई ओ टी की, ठीक है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग की। तो यहाँ पे आपकी अपडेटेड टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अगला देखो क्या है, इनमें से सबसे तेज मेमोरी कौन सी है? C D ROM, RAM, registers या फिर कैशे। तो यहाँ पे जो इसका आंसर है वो है आपका रजिस्टर्स। सबसे फास्टेस्ट मेमोरी और सबसे सी पी यू के पास वाली मेमोरी होती है रजिस्टर्स। रजिस्टर सबसे फास्ट होते हैं, ठीक है। मैं आपको एक बार यहाँ पे बता देती हूँ हायरार्की क्या होती है इनकी। रजिस्टर सबसे फास्ट, इसके बाद होते हैं आपके कैश मेमोरी, फिर आपकी होती है कौन सी, रैम, फिर आपकी होती है हार्ड डिस्क, ठीक है। इस तरीके से आपका ये ऑर्डर है। ये सबसे फास्ट ये होती है और सबसे स्लो ये होती है एक्सेस करने में, ठीक है। अब देखो आगे, सी डी आर डब्ल्यू का पूरा रूप क्या है? सी डी आर डब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या बनेगी यहाँ पे? तो इसका आंसर क्या बनेगा? Compact drum read write, compact diskette read write, compact dies read only then write and compact disk rewritable. तो यहाँ पे इसका आंसर है कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, मतलब यहाँ पे आप डिस्क को दोबारा राइट कर सकते हो, कॉम्पैक्ट डिस्क को आप दोबारा से रीराइट कर सकते हो, इसलिए इसका नाम है सी डी आर डब्ल्यू, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो आगे बढ़ेंगे, यू एस बी का पूर्ण रूप क्या है? Unique serial bus, universal serial bus, union serial bus या फिर अननोन सीरियल बस। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। यू एस बी कहाँ पे होती है आपकी? आपने देखा है पेन ड्राइव वगैरह आपकी यू एस बी के अंदर आती है। तो यहाँ पे इसका आंसर है option number B, universal serial bus. Next is, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में क्या प्रयोग किया जाता था? मैंने अभी आपको इसका आंसर बताया था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आई सी, प्रोसेसर, वैक्यूम ट्यूब या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे इसका आंसर है वैक्यूम ट्यूब। वैक्यूम ट्यूब आपकी फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में इस्तेमाल किया गया था। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, देखो एनिएक एंड एडसेक किस पीढ़ी के कंप्यूटर है? एनिएक और एडसेक किस जनरेशन के कंप्यूटर्स होते हैं? प्रथम पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी या फिर चतुर्थ पीढ़ी। तो इसका आंसर है फर्स्ट जनरेशन, ठीक है। एनिएक और एडसेक आपके फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में बनाए गए थे और इनकी फुल फॉर्म भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म होती है electronic electronic numerical integrator and computer, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म बन गई। और जो नेक्स्ट है आपका एडसैक, इसकी फुल फॉर्म है electronic delay storage, delay storage automatic calculator, ठीक है। दोनों की फुल फॉर्म एक बार आप पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों की मुख्य विशेषता क्या थी? जो आपके सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स थे उनमें क्या खासियत थी? उनके अंदर ट्रांजिस्टर था, वैक्यूम ट्यूब थी, प्रोसेसर या फिर तीनों। तो उनके अंदर क्या था? ट्रांजिस्टर था, ठीक है। वैक्यूम ट्यूब को रिप्लेस किया ट्रांजिस्टर्स ने in second generation. Next question, transistor का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए देखो क्या है, William Shockley, option B Jack Kilby, option C Van Hock या फिर ऑप्शन डी जैक मून। तो यहाँ पे इसका आंसर है option number A William Shockley, और उन्होंने नाइनटीन फोर्टी सेवन में ट्रांजिस्टर को इन्वेंट किया था, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आपसे इन्वेंटर के नाम भी पूछ सकते हैं एमसीक्यूज में। नेक्स्ट क्वेश्चन is, way computer जो एनालॉग व डिजिटल दोनों का कार्य करते हैं, ऐसे कंप्यूटर जो एनालॉग और डिजिटल दोनों का वर्क करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? एनालॉग, डिजिटल या फिर हाइब्रिड। तो उन्हें बोलते हैं hybrid computers. Next question, computer memory की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी जो इकाई होती है उसे क्या बोलते हैं? बिट, बाइट, मेगाबाइट या फिर ये सभी। तो इसका आंसर है बिट। और आप जानते हैं कि वन बाइट में कितने बिट्स होते हैं? One byte is equal to eight bits. Clear? Next is, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, कैलकुलेशंस करने के लिए और कंपैरिजन्स करने के लिए हम कंप्यूटर के किस पार्ट का यूज़ करते हैं? Disk unit, modem, A L U या फिर कंट्रोल यूनिट। तो इसका आंसर है आपका A L U, arithmetic logical unit. इसके नाम से ही क्लियर है कि ये अर्थमेटिक के लिए, मतलब आपके कैलकुलेशंस के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट is, computer द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिमाण क्या है? जो कंप्यूटर प्रोड्यूस करता है उसे हम क्या बोलते हैं? मेमोरी बोलते हैं, डेटा बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं या इनपुट बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं आउटपुट। डेटा तो हम देते हैं इनपुट के रूप में और हमें क्या मिलती है? इंफॉर्मेशन मिलती है आउटपुट के रूप में। डेटा आपका होता है रॉ फैक्ट्स, ठीक है, रॉ फैक्ट्स।
और जो इंफॉर्मेशन है वो आपका होता है प्रोसेस्ड डेटा, ठीक है। नेक्स्ट is, देखो भाई क्वेश्चन आ गया ना, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? तो एक बाइट में आपके एट बिट्स होते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? विंडोज तो होता है, लिनक्स भी होता है, डॉस डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लेकिन ओरेकल आपका कोई भी ओ एस नहीं है, ये कंपनी का नाम है, ठीक है। और इस कंपनी ने एक बहुत ही पॉपुलर ओरेकल डेटाबेस सिस्टम बना रखा है जो आप आज बहुत यूज़ करते हो, ठीक है। ओरेकल का D B M S system आता है जो कि काफ़ी यूज़फुल है। नेक्स्ट is desktop पर समय और दिनांक कहाँ पर दिखाई पड़ते हैं? डेस्कटॉप पे आपको टाइम और डेट कहाँ पर दिखाई देते हैं? My computer में, टाइटल बार में, स्टेटस बार में या फिर टास्क बार में? तो इसका आंसर है टास्क बार। जो नीचे की तरफ आपका टास्क बार होता है ये वाला, यहाँ पे आपको डेट और टाइम दिखाई देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is system software निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑपरेटिंग सिस्टम, कंपाइलर, यूटिलिटीज या फिर all of the above. System software, जो आपके सॉफ्टवेयर हैं वो दो टाइप के होते हैं, system software and application software. तो यहाँ पे आपसे पूछा इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो यहाँ पे ओ एस, कंपाइलर और यूटिलिटीज सारे आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे ऑल ऑफ the above आपका राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट is DOS का पूरा नाम क्या है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। डॉस आपका क्या था? Single user operating system. तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Disk operating system. Option number B is correct. Now next question is computer चालू होने की प्रक्रिया को कहा जाता है। जब जब आपका कंप्यूटर चालू होता है उस टाइम पे उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? फॉर्मेटिंग होना, बूटिंग होना, स्टार्टिंग होना या फिर एंटरिंग होना, उसे बोलते हैं बूटिंग होना। और बूटिंग फर्दर दो टाइप की होती है, वार्म बूटिंग और आपकी कोल्ड बूटिंग, ठीक है। वार्म बूटिंग और आपकी कोल्ड बूटिंग। जब आप सिस्टम को स्टार्ट करते हो, पहली बार स्टार्ट करते हो तो उसे बोलते हैं कोल्ड बूटिंग, और जब आप सिस्टम को रीस्टार्ट करते हो तो उसे बोलते हैं वार्म बूटिंग, ठीक है। नेक्स्ट is Windows ten में नए ब्राउज़र का नाम क्या है? जो विंडोज़ टेन में नया ब्राउज़र आया है उसका नाम क्या है? Super Internet Explorer Pro, Opera, Edge या फिर कॉर्टेना। तो उस ब्राउज़र का नाम है एज, ठीक है।
Next is O S का पूरा नाम क्या है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। Operating system, operating style, orientation system या फिर ऑपरेटिंग सिग्नल। तो इसका आंसर बनेगा operating system, option number A. Next is निम्न में से कौन सा एक्सटेंशन सिस्टम फाइलों को संदर्भित करता है? सिस्टम फाइल्स जो आपकी होती है, जो आपके सिस्टम में ओ एस को इंस्टॉल करने के बाद बन जाती है, उन फाइल्स का एक्सटेंशन क्या होता है? Dot P R G, dot E X E, dot com या फिर डॉट एस वाई एस। तो उनका एक्सटेंशन होता है dot S Y S. Dot E X E की बात करूँ तो ये आपके प्रोग्रामेबल जो आपकी फाइल होती है, जो प्रोग्राम होता है आपका, एग्जीक्यूटेबल फाइल्स, उनकी आपकी होती है एक्सटेंशन, ठीक है। अगला, एंड्रॉयड क्या है? एंड्रॉयड क्या होता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, प्रोग्रामिंग भाषा होती है या फिर डेटाबेस सिस्टम। तो ये आपका क्या होता है? मोबाइल का एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका एंड्रॉयड। आप सब लोग जानते हो एंड्रॉयड आजकल बहुत ज़्यादा फैल गया है और हर एक कंपनी ने अपने एंड्रॉयड फ़ोन निकाल दिए हैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में बदलना, प्रोग्राम का सेट जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव जिस तरह ऑपरेट करती है, एक कंप्यूटर ऑपरेटर के काम करने का तरीका। तो यहाँ पे जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, वो क्या है? इंटरफेस है between the user and the hardware, ठीक है। यूज़र और हार्डवेयर के बीच में कौन काम करता है? आपका ओ एस। तो यहाँ पे आपका ये प्रोग्राम का सेट है जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है, किस तरीके से आप प्रोसेस मैनेजमेंट करोगे, मेमोरी मैनेजमेंट करोगे, ठीक है, फाइल मैनेजमेंट करोगे, उन सबको मैनेज करता है आपका operating system. Next is recycle bin में सेंड किए बिना फाइल्स को डिलीट करने की शॉर्टकट की क्या है? अगर आपको रिसाइकल बिन में सेंड नहीं करना है और फाइल्स को डिलीट करना है तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की है? Control plus D, control plus shift plus delete, control plus delete या फिर शिफ्ट प्लस डिलीट। तो इसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus delete, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, किस शॉर्टकट की से आप नया फोल्डर बना सकते हो? नया फोल्डर, ठीक है, न्यू फाइल नहीं, न्यू फोल्डर। तो फोल्डर के लिए आप किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हो? Control plus N, control plus shift plus N, control plus N और control plus sorry shift plus N. तो यहाँ पे इसको एन ना करके ओ कर लो, ठीक है।
अब देखो इसका आंसर है control plus shift plus N, option number B is correct. ठीक है, next is file system N T F S का अर्थ क्या है? आपका एक एन टी एफ एस होता है फाइल सिस्टम और एक आपका होता है FAT thirty two. I hope so आपने इनका नाम सुना होगा, इनकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये आपके फाइल को अरेंज करने के दो सिस्टम्स हैं। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? New type file system, never terminated file system, new technology file system या फिर new sorry non terminated file system. तो इसकी फुल फॉर्म है आपकी न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम और इसकी क्या होती है? फाइल एलोकेशन टेबल। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्या है, विंडोज़ में एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन रन करने को क्या कहते हैं? एक टाइम पर एक से ज़्यादा एप्लीकेशन रन होती है। आप देखते हो कि आप सॉन्ग्स भी सुन रहे हो, आप एडिटिंग भी कर रहे हो, ठीक है, आप क्या कर रहे हो, प्रोग्राम बना रहे हो और आप कोई लगा लो पीछे आपने कुछ भी चला रखा है, वर्ड या फिर एक्सेल। तो यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशंस एक साथ काम कर रही है, इसे बोलते हैं मल्टी टास्किंग करना। क्या बोलते हैं? मल्टी टास्किंग। ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बनेगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, विंडोज़, लिनक्स, यूनिक्स और मैक क्या है? ये आपके एप्लीकेशन प्रोग्राम है, ऑफिस सूट है, इसमें ई आएगा, सिस्टम प्रोग्राम है या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या बनेगा? ऑपरेटिंग सिस्टम है ये आपके विंडोज़, लिनक्स, यूनिक्स और मैक। नेक्स्ट is निम्नलिखित में से text editor Windows operating system का पार्ट है। ठीक है, कौन सा ऐसा टेक्स्ट एडिटर है जो आपके विंडोज़ का पार्ट है? Notepad, WordPad, Microsoft Word या फिर एडोब फोटोशॉप। तो इसका आंसर है आपका नोटपैड। ठीक है, नेक्स्ट is, अब देखो आपके लिब्रे ऑफिस राइटर के यहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट हो गए। अभी तक हमने ऊपर के दो चैप्टर्स जो आपके थे उनमें से क्वेश्चंस देखे हैं। अब बात करेंगे आपके लिब्रे ऑफिस राइटर पे बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर के पहले क्वेश्चन के साथ। ये आपका चैप्टर नंबर थ्री है। अब यहाँ से इसके क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। तो देखो, in Libre Office Writer mail merge option is in which menu. Libre Office Writer में मेल मर्ज ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? इंसर्ट में, फॉर्मेट में, टूल्स में या फिर फॉर्म में। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C है, टूल्स। ठीक है, टूल्स मेन्यू में आपका मेल मर्ज ऑप्शन होता है। और मेल मर्ज का ऑप्शन क्या होता है बेसिकली, इससे आप एक साथ मल्टीपल पर्सन्स को कोई भी लेटर या कोई भी आपकी इंफॉर्मेशन है वो सेंड कर सकते हो मेल के थ्रू। ठीक है, तो इससे क्या होता है, आपका टाइम सेव हो जाता है। Next is what is the shortcut key of manage template key in LibreOffice Writer. अगर आपको टेम्पलेट की को मैनेज करना है, ठीक है, उसके लिए क्या शॉर्टकट की है, तो यहाँ पे control plus T, control plus shift plus N, shift plus N या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा control plus shift plus N, ठीक है। नेक्स्ट is आपको यहाँ पे शॉर्टकट कीज को याद करना पड़ेगा। Find the minimum zoom percentage in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में मिनिमम सबसे कम जूम परसेंटेज क्या होती है? Twenty percent, ten percent, fifteen percent या फिर आपका फाइव परसेंट। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A twenty percent, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट आपकी मिनिमम जूम परसेंट होती है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे what is the maximum font size in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में मैक्सिमम फॉन्ट साइज क्या होता है? Seventy two, ninety six, eleven या फिर फोर्टी एट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है नाइन्टी सिक्स, ठीक है, नाइन्टी सिक्स आपका मैक्सिमम फॉन्ट साइज होता है आपके लिब्रे ऑफिस राइटर का। फॉन्ट साइज का मतलब क्या है, यहाँ पे जो आपने लिखा हुआ है कंटेंट, आपका जो टेक्स्ट है उसका जो फॉन्ट है उसका साइज लिब्रे ऑफिस राइटर में मैक्सिमम नाइन्टी सिक्स हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन की, what is the shortcut key to close the current window in the LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में करंट विंडो को क्लोज करने के लिए, अगर आपने कोई एप्लीकेशन ओपन कर रखी है तो उसे क्लोज करने के लिए आपको किस पर्टिकुलर की का इस्तेमाल करना पड़ेगा? Control plus Q, control plus W, control plus T या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B, control plus W. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन कई बार देखा गया है, ठीक है। आपसे पूछते हैं करंट विंडो को बंद करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं, तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। आगे बढ़ेंगे, देखो यहाँ पे क्या है, what is the shortcut key of increasing the font size in LibreOffice. Font size को इंक्रीज करने के लिए लिब्रे ऑफिस में आप किस पर्टिकुलर शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हो? ऑप्शन है देखो, कंट्रोल है प्लस आपका स्क्वायर ब्रैकेट है क्लोजिंग वाला, ऑप्शन बी है control plus curly braces closing वाला, ऑप्शन सी कंट्रोल प्लस आपका स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्टिंग वाला, या फिर option D both A and B. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका D, both A and B. आप इन दोनों का इस्तेमाल करके अपने फॉन्ट साइज को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। जो आपने ये फॉन्ट लिखा है इसे इंक्रीज करने के लिए आप इस्तेमाल करोगे ए और बी शॉर्टकट कीज का, ठीक है।
Next, what is the shortcut key for auto text used in LibreOffice Writer? Auto text के लिए मतलब जैसे कि आप कुछ राइट कर रहे हो और अपने आप वो टेक्स्ट कंप्लीट हो जाता है, उसे बोलते हैं ऑटो टेक्स्ट। इसके लिए एक शॉर्टकट की होती है इसे इनेबल करने के लिए, वो क्या है? Control plus F three, control plus F two, control plus F four या फिर नन ऑफ the above. तो इसके लिए जो आपका आंसर है वो बनेगा आपका कंट्रोल प्लस एफ टू। इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके आप ऑटो टेक्स्ट को इनेबल कर सकते हो, ठीक है। Next is what is the shortcut key for save as. Save as करने के लिए आपको किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करना पड़ेगा? Control plus shift plus S, control plus S, F twelve या फिर नन ऑफ these. एक बात याद रखना, सेव करने के लिए आप इस्तेमाल करते हो कंट्रोल प्लस एस का, लेकिन आपको उसी डॉक्यूमेंट को किसी और नाम से सेव करना है तो आप सेव एज करते हो, ठीक है, सेव एज करते हो। उसके लिए आपको control plus shift plus S shortcut key का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है जी। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की। What is the shortcut key for auto spell check? Auto spell check मतलब अपने आप आपकी कंटेंट में स्पेलिंग चेक हो जाए, इसके लिए आप किस पर्टिकुलर शॉर्टकट की का इस्तेमाल करोगे? ऑप्शन नंबर ए देखो क्या है यहाँ पे, शिफ्ट प्लस एफ सेवन, इसके बाद है control plus F seven, then F seven और इसके बाद है आपका control plus shift plus F seven. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा आपका option number A, shift plus F seven, ठीक है। Next question, what is the default location of save in LibreOffice Writer? LibreOffice Writer में डिफॉल्ट लोकेशन क्या होती है सेव करने की किसी फाइल को? डेस्कटॉप, डॉक्यूमेंट्स, डाउनलोड्स या फिर ऑल ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स आपकी होती है डिफॉल्ट लोकेशन। आप डॉक्यूमेंट्स के बजाय किसी और प्लेस पे भी अपनी फाइल को सेव कर सकते हो, बट बाय डिफॉल्ट आपकी डॉक्यूमेंट ही प्लेस रहती है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, लिब्रे ऑफिस राइटर के किस मेन्यू में मेल मर्ज या लेटर विजार्ड पाया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हमने अभी ऊपर कर लिया था, वहां पे हमने बात करी थी मेल मर्ज की, यहाँ पर लेटर विजार्ड भी आपका एक ऑप्शन होता है। तो ये दोनों ऑप्शंस आपको मिलते हैं टूल्स मेन्यू के अंदर, ठीक है। Next is LibreOffice Writer में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है? डिफॉल्ट फॉन्ट साइज मतलब बाय डिफॉल्ट आपको क्या फॉन्ट साइज मिलता है, तो मिलता है ट्वेल्व, और आप जानते हो कि मैक्सिमम कितना होता है नाइन्टी सिक्स। तो इसकी रेंज याद कर लेना, राइटर के अंदर आपको ट्वेल्व से नाइन्टी सिक्स के रेंज में फॉन्ट साइज मिलता है, ठीक है, font size.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे। लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यू स्टाइल के किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, अगर आपको न्यू स्टाइल चाहिए तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का आप इस्तेमाल करोगे? तो यहाँ पे है shift plus F twelve, control plus F eleven, control plus shift plus F eleven या फिर शिफ्ट प्लस एफ इलेवन। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D है, शिफ्ट प्लस एफ इलेवन। ठीक है, मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी शॉर्टकट कीज डाल दी है ताकि अगर कोई सी भी आपको देखने को मिलती है तो आप उसका आंसर कर पाओ। Next question, Libre Office Writer में रीडो करने की शॉर्टकट की क्या है? रीडो मतलब होता है कि आपको उस टास्क को रीडन करना है। एक होता है आपका अंडू, एक होता है रीडू। काफ़ी बार ये पूछते हैं, अंडू का मतलब होता है कि आपको अनडन करना है अपने टास्क को। आपने कोई टास्क कर दिया गलती से, आपको उसे हटाना है। हटाने के लिए आप कंट्रोल प्लस जेड का इस्तेमाल करोगे, और अगर आपको क्या करना है, उस टास्क को फिर से करना है, ठीक है, रीडन करना है, रीडू, तो इसके लिए आप इस्तेमाल करोगे कंट्रोल प्लस वाई का। इन दोनों शॉर्टकट कीज़ को याद रख लेना। स्टूडेंट्स कई बार अंडू और रीडू में कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, तो आपको ये याद करना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी आपका control plus Y for redo. ठीक है, Next is Libre Office Writer में मैनेज टेम्पलेट की शॉर्टकट की क्या होती है? मैनेज टेम्पलेट की शॉर्टकट की हमने अभी करी थी control plus shift plus N. एक आधा क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो गया है, उसे आप इग्नोर करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिब्रे ऑफिस राइटर में बुलेट लिस्ट जोड़ने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके आप बुलेट लिस्ट को ऐड कर सकते हो अपने टेक्स्ट के अंदर? तो ऑप्शंस देख लो, shift plus F twelve, F twelve, control plus F twelve या फिर नन। तो यहाँ पे इसका आंसर है शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Next question is superscript and subscript दोनों समान करेक्टर की तुलना में बड़े दिखाई देते हैं, तो क्या ये ट्रू है या फिर ये फॉल्स है? तो ये आपकी क्या है, फॉल्स स्टेटमेंट है। फॉल्स कैसे हो गया? देखो, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट दोनों समान करेक्टर की तुलना में बड़े नहीं छोटे दिखाई देते हैं। कैसे छोटे? एग्जाम्पल देखो, अगर हम बात करते हैं एच टू ओ का और अगर हम बात करते हैं एक्स स्क्वायर का, तो इन दोनों जो आपके करेक्टर्स हैं एच और ओ, इनके कंपैरिजन में जो टू है ये छोटा है। क्या है? छोटा है। ऐसे ही एक्स के कंपैरिजन में आपका जो टू है ये छोटा है। जब आपके करेक्टर के ऊपर जाएगा करेक्टर तो इसे बोलेंगे सुपरस्क्रिप्ट। क्या बोलेंगे? सुपरस्क्रिप्ट, मतलब ऊपर की साइड है।
और जब आपके करेक्टर्स के तुलना में नीचे में जाएगा करेक्टर तो उसे बोलेंगे सबस्क्रिप्ट। क्या बोलेंगे? सबस्क्रिप्ट। क्लियर? तो देख लो आप दोनों ही केस में आपका जो करेक्टर है वो समान करेक्टर की तुलना में छोटे हैं, चाहे वो नीचे हो चाहे वो ऊपर हो, दोनों केस में छोटे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्या है। लिब्रे ऑफिस राइटर में स्टेटस बार को हटाया जा सकता है। स्टेटस बार क्या दिखाता है आपका? स्टेटस बार में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपके नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं, ठीक है, इसके अलावा कितने करेक्टर्स आपने लिख दिए हैं, कितने लेटर्स आपने लिख दिए हैं, ये सारी चीज़ें कहाँ होती हैं आपकी स्टेटस बार में। इसको आप हटा भी सकते हो क्या? तो बिल्कुल यस, ये ट्रू स्टेटमेंट है। Next is Libre Office Writer एक ओपन सोर्स सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो क्या ये ट्रू है या फिर ये फॉल्स है? तो ये आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है। लिब्रे ऑफिस राइटर आपका ओपन सोर्स सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट is, ये कैसा है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। कैसा है आपका application software. Next is Libre Office Writer और एम एस ऑफिस दोनों में कंट्रोल प्लस एफ का कार्य समान होता है। कंट्रोल प्लस एफ किस लिए होता है? फाइंड करने के लिए। अगर आपको कोई करेक्टर फाइंड करना है तो उसके लिए आप control plus F shortcut key का यूज़ करते हो। तो यस, दोनों में ही एम एस ऑफिस की अगर बात करूँ, एम एस ऑफिस जो आपका माइक्रोसॉफ्ट का सूट होता है उसकी बात करूँ या फिर लिब्रे ऑफिस राइटर की बात करूँ, दोनों में आप फाइंड का इस्तेमाल करते हो कंट्रोल प्लस एफ के साथ। तो yes, it is true statement, ठीक है। Next is Libre Office Writer में सामान्यतः लैंडस्केप होता है। ये ट्रू है या फिर ये फॉल्स है? तो ये आपका क्या है? फॉल्स स्टेटमेंट है। फॉल्स कैसे? लिब्रे ऑफिस राइटर में सामान्यतः लैंडस्केप नहीं होता, पोर्ट्रेट होता है। क्या होता है? पोर्ट्रेट। आप लैंडस्केप कर सकते हो लेकिन होता क्या है? ओरिएंटेशन पोर्ट्रेट होता है। अब ये ओरिएंटेशन होती क्या है? देखो आपके सामने मैं दिखाती हूँ, ये पेज खुला हुआ है, ठीक है। ये पेज आपको जिस पर्टिकुलर मोड में दिख रहा है ना, इसे आप बोलते हो क्या? जो आपका ए फोर साइज का जो वो है साइज, उसे आप क्या बोलते हो? ए फोर बोलते हैं। आपका ये ए फोर है तो इसे हम बोलते हैं पोर्ट्रेट। पोर्ट्रेट मोड ये होता है। और अगर बात करूँ लैंडस्केप की, तो अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली दिखाऊंगी तो ये बन जाएगा आपका लैंडस्केप, जैसे आपका कहाँ पे होता है? इम्प्रेस में होता है, ठीक है। तो याद रखना राइटर में आपका होता है पोर्ट्रेट मोड और आपका जो आपका इम्प्रेस है, मतलब जो आपका प्रेजेंटेशन है, वहाँ पे आपका होता है लैंडस्केप। तो ये दोनों क्वेश्चन आपसे कंफ्यूज करने के लिए पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, लिब्रे ऑफिस राइटर डॉक्यूमेंट में हम डॉक, डॉकएक्स, एक्स एम एल जैसे फाइल्स में सेव नहीं कर सकते क्योंकि यह ओपन सोर्स होता है।
तो ये आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम कोई और एक्सटेंशन जैसे कि डॉक, डॉक एक्स, इनमें भी अपनी फाइल्स को सेव कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ये आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है। I hope so आपको क्वेश्चंस पसंद आ रहे हैं। अगर अभी तक आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं तो क्लास को आप लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ताकि उनको भी इस क्लास का बेनिफिट मिले, और सब्सक्राइब कर लो O level G S Adda YouTube channel को। और इस बार आपको सारे मॉड्यूल क्लियर करके इस पर्टिकुलर एग्ज़ाम का सर्टिफिकेट अपने पास लेके आना है, तो इसलिए अच्छी तैयारी करो और जहाँ पे लगता है कमी है वहाँ से कंसेप्ट कंप्लीट करने के लिए प्लेलिस्ट में जाके उस कंसेप्ट को पढ़ के आ जाओ, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे लिब्रे ऑफिस कैल्क। ये आपका चैप्टर नंबर फोर है, ठीक है। मैंने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस डाले हैं ताकि आपका पूरा जो सिलेबस है वो रिवाइज होने में आपको हेल्प मिले, ठीक है। तो देखो, in LibreOffice Calc the shortcut key of going at the last of left of the cell is, ठीक है। अगर आपको लास्ट में जाना है लेफ्ट ऑफ the cell के, तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की है? Alt plus tab, tab, alt या फिर शिफ्ट प्लस टैब। तो उसके लिए आपका ऑप्शन जो की है वो आपका क्या है? Option number D, shift plus tab, ठीक है। और कैल्क आपका क्या होता है? लिब्रे ऑफिस कैल्क आपका स्प्रेडशीट के लिए सॉफ्टवेयर है, स्प्रेडशीट के लिए जो आपका एक्सेल होता है ना माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में, वही काम आपका कैल्क करता है। What is the last column in LibreOffice Calc? LibreOffice Calc में लास्ट कॉलम का क्या नाम है? A M J, X F D, A M G या फिर ई एम जे। तो याद रख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। लास्ट कॉलम जो होता है उसका नाम होता है ए एम जे, ठीक है। Next question is what is the combination of row and column in a LibreOffice Calc? Row और कॉलम से मिलके क्या बनता है? आपकी ये रो होती है इस तरीके से, ये आपकी कॉलम है, ठीक है, ये आपकी कॉलम है, ये आपकी रो है इस तरीके से। इनके कॉम्बिनेशन से मिलकर क्या बना? ये बॉक्स सा बन गया। तो इन सभी बॉक्स को क्या बोलते हैं? इन सभी बॉक्स को क्या बोलते हैं? इन्हें बोलते हैं सेल। क्या बोलते हैं? सेल। तो इनका नाम याद रख लेना, इन सेल में ही आप डेटा को स्टोर करवाते हो, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन ऑफ रो और कॉलम से मिलके बनता है आपका सेल। क्लियर हो गया। Next is in LibreOffice Calc which symbol appears when a formula occurs error. अगर आपके फॉर्मूले में कोई एरर आ गई है, ठीक है, तो उसका आंसर ठीक नहीं आएगा because आपने फॉर्मूले में कोई ब्रैकेट नहीं लगाया या फिर कोई वैल्यू गलत लिख दी है, तो उस केस में क्या सिंबल आपको दिखाई देगा जिससे आपको ये आइडिया मिलेगा कि आपके फॉर्मूले में एरर है। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर रही हूँ इसको। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? डॉलर, स्टार, स्लैश या फिर हैश। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, हैश। इस तरीके से आपको हैश दिख जाएगा कि ये बताने के लिए कि आपने फॉर्मूले में एरर कर दी है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है आपका question, what will be the result Of product seven comma minus two. तो इस तरीके से अगर आपके सामने कोई फॉर्मूला आ गया है, is equal to, आप जानते हो इक्वल्स टू लगाने के बाद आपका फॉर्मूला स्टार्ट होता है। आप ये बात याद रख लेना, कोई भी फॉर्मूला आप लिखते हो कैल्क में तो आपको उसकी स्टार्टिंग करनी है इक्वल्स टू के साथ। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, इक्वल टू के साथ उसकी स्टार्टिंग करेंगे आप, ठीक है, स्टार्टिंग करेंगे किसी फॉर्मूले की। तो यहाँ पे प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई करना। तो seven comma minus two, seven को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और माइनस का आ गया माइनस फोर्टीन। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा option number B minus fourteen. ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, एक्सपेक्टेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, in LibreOffice Calc cos, sine, fact, ये आपका है क्या, Exponential are the category of, ठीक है। तो ये सब किसकी कैटेगरी में आते हैं, तो ये सब आपके आते हैं मैथमेटिकल कैटेगरी में। ये सब मैथ्स के फंक्शन होते हैं ना, कोसाइन निकालना, साइन निकालना, फैक्टोरियल निकालना, एक्सपोनेंशिएशन निकालना, तो इन सब की कैटेगरी क्या है, मैथमेटिकल फंक्शंस की कैटेगरी में ही आते हैं। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। अब मैं आगे बढ़ रही हूँ और बात करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की, what is the shortcut key of print preview in LibreOffice Calc. Print preview के लिए क्या शॉर्टकट की आपकी होने वाली है। देखो यहाँ पे क्या है, control plus shift plus P, control plus shift plus O, control plus P या फिर none of the above. Control plus P करेंगे तो हम प्रिंट कर देंगे, लेकिन हमें तो प्रिंट प्रीव्यू चाहिए। इसके लिए आप करोगे control plus shift plus O. Control plus shift plus P इसका आंसर नहीं है, कंफ्यूज मत हो जाना कहीं आप देखो कि P मतलब होता है प्रिंट और इसको लगा के आ जाओ राइट आंसर, नहीं ऐसा नहीं होगा। Control plus shift plus O आपका प्रिंट प्रीव्यू के लिए ये वाला होगा, ठीक है, ये आपका प्रिंट प्रीव्यू के लिए। अब होता क्या है प्रिंट प्रीव्यू, पहले ये समझ लो। ये प्रिंट प्रीव्यू के लिए, ये प्रिंट के लिए, प्रिंट कमांड अगर आपको देनी है उसके लिए ये है। प्रिंट प्रीव्यू का मतलब क्या है कि जो भी आपने मार्जिन्स लगाई है, जो आपने कंटेंट लिखा है, जो कलर सेट किया है, बैकग्राउंड कलर सेट किया है, वो सब सही तरीके से आपको पेज पे दिखाई देगा या नहीं, उसको चेक करने के लिए आप एक बार प्रीव्यू लेते हो, ठीक है, उसे हम बोलते हैं प्रीव्यू लेना, ठीक है। एक बार चेक कर लेना कि सारी सेटिंग्स जो है वो ठीक तरीके से आई है फिर नहीं आई है। जैसे कि मैं भी पी डी एफ बनाने से पहले प्रिंट प्रीव्यू करती हूँ एक बार, ठीक है। इससे क्या होता है कि मान लो कि कोई क्वेश्चन यहाँ पे रह गया, उसके ऑप्शंस नीचे रह गए, तो ऐसा ना हो सभी क्वेश्चंस के आंसर उसके साथ हो। इसको चेक करने के लिए हम प्रिंट प्रीव्यू लेते हैं और इसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus O, ठीक है। I hope आपको यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है वो क्लियर हो गया होगा। अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे what is the shortcut key of inserting the function in the LibreOffice Calc. Function को इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं।
Control plus F two, control plus F four, control plus F three या फिर नन ऑफ the above. तो फंक्शन को इंसर्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं control plus F two shortcut key का। Next question is what is the default file extension in LibreOffice Calc. LibreOffice Calc में डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन मतलब अगर आपको कोई फाइल सेव करनी है कैल्क में तो किस पर्टिकुलर नाम से वो फाइल आपकी सेव होगी, dot O D T, dot O D S, dot O D P या फिर डॉट एक्स एल एस x. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर है डॉट ओ डी एस, ठीक है। डॉट ओ डी एस मतलब ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट। इसकी फुल फॉर्म भी याद कर लो, क्या पता पूछ ले, ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट, एस मतलब स्प्रेडशीट और जो कैल्क है वो आपका क्या होता है, स्प्रेडशीट का ही एक एप्लीकेशन है। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ेंगे। How many maximum characters in one cell in LibreOffice Calc. एक सेल के अंदर, सेल क्या होता है, रो और कॉलम से मिलके जो बनता है वो सेल होता है, ठीक है। एक सेल के अंदर आप मैक्सिमम कितने करेक्टर्स लिख सकते हो, तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस अवेलेबल है three two seven six seven, one zero four eight five seven six, one six three eight four या फिर वन जीरो टू फोर। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A बनेगा आपका three two seven six seven. इतने मैक्सिमम करेक्टर्स आप एक सेल में लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिब्रे ऑफिस कैल्क में फंक्शन इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है। तो ये क्वेश्चन हम ऊपर देख चुके हैं, एक्चुअली ये हिंदी में हो गया ना कन्वर्ट, इसलिए यहाँ पे नीचे आ गए हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर आप जानते हो control plus F two. Next is LibreOffice Calc में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की क्या है। तो प्रिंट प्रीव्यू की क्या होती है, control plus shift plus O होती है, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, next question, LibreOffice Calc में टाइम इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन लिब्रे ऑफिस कैल्क से। देखो टाइम को इंसर्ट करना है तो क्या शॉर्टकट की होगी, control plus semicolon, control plus shift plus semicolon या फिर कंट्रोल प्लस टी या फिर नन। तो यहाँ पे control plus shift plus semicolon इस की का इस्तेमाल करके आप टाइम को इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। टाइम अगर आपको चाहिए तो जो भी आपका करंट टाइम होगा सिस्टम का वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल फॉर्मेटिंग के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। सेल को फॉर्मेट करना है तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का यूज करेंगे, control plus one, control plus F two, control plus two या फिर कंट्रोल प्लस एम। तो कंट्रोल प्लस वन का यहाँ पर यूज करेंगे। नेक्स्ट is पूरे रो को सिलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं। पूरी रो आपको चाहिए, अगर मान लो आपके पास इस टाइप से ये आपकी कॉलम्स हैं और ये आपकी रोज है, आपको क्या करना है, ये वाली पूरी रो सिलेक्ट करनी है ऐसे, इस तरीके से। तो इसके लिए क्या शॉर्टकट की होने वाली है हमारे पास, इसके लिए आपकी शॉर्टकट की क्या होगी बताइएगा। तो यहाँ पे ऑप्शंस देखते हैं, कंट्रोल प्लस स्पेस होगा, शिफ्ट प्लस स्पेस, या फिर control plus shift plus page down, या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा आपका option number B, shift plus space. Shift plus space का इस्तेमाल करके आप पूरी रो को सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है जी, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे आपके क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की। Libre Office Calc file by default किस नाम से सेव होता है? लिब्रे ऑफिस कैल्क में अगर आपने कोई भी फाइल बनाई है तो बाय डिफ़ॉल्ट वो किस नाम से सेव होता है? Untitled one, calc one, spreadsheet one या फिर नन। तो वो सेव होता है आपका अनटाइटल्ड वन से। कैल्क वन और स्प्रेडशीट वन सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे दिए गए हैं, अनटाइटल्ड वन से ही आपकी फाइल का नाम सेव होता है। ठीक है, Next is Libre Office Calc में कमेंट के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? तो कमेंट लगाने के लिए आप किसका प्रयोग करते हो? Control plus shift plus C, control plus C, control plus shift plus T या फिर control plus alt plus C. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा आपका option number D, control plus alt plus C. इसको लगाने से आपके कमेंट लग जाते हैं। ठीक है, ये कमेंट के लिए होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। लिब्रे ऑफिस कैल्क में किसी नंबर को करेंसी फॉर्मेट में बदलने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पे देखो, करेंसी फॉर्मेट में अगर आपको नंबर को बदलना है तो उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? Control plus shift plus one, control plus shift plus five, control plus shift plus four या फिर control plus shift plus three. तो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं control plus shift plus four का। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। लिब्रे ऑफिस कैल्क में डायरेक्ट फॉर्मेट क्लियर करने के शॉर्टकट क्या है? डायरेक्टली आपको फॉर्मेट क्लियर करना है तो उसके लिए क्या यूज़ करोगे? Control plus V, control plus M, control plus shift plus F या फिर कंट्रोल प्लस वन। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस एम का। नेक्स्ट देखो यहाँ पे नेम बॉक्स कहाँ पर होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेम बॉक्स कहाँ पे होता है? मेन्यू बार के नीचे बाई तरफ, मेन्यू बार के ऊपर बाई तरफ, स्टेटस बार पर या फिर मेन्यू बार के नीचे दाईं तरफ। तो इस क्वेश्चन का आंसर है मेन्यू बार के नीचे बाईं तरफ में आपका क्या होता है? आपका मेन्यू बार के बाईं तरफ में क्या होता है? नेम बॉक्स होता है। याद रखना इस चीज़ को, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ेंगे। अगली शीट में जाने के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? ये सीट नहीं है, ये शीट है, ठीक है। इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना, ये आपकी शीट है।
आपके लिब्रे ऑफिस कैल्क में क्या होता है, अलग अलग शीट्स होती है ना, तो उसके लिए गिवन है यहाँ पे कि किस पर्टिकुलर की का इस्तेमाल करके आप अगली शीट पे जाते हो। टैब का कंट्रोल प्लस टैब का control plus shift plus tab या फिर शिफ्ट प्लस टैब। तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस टैब का इस्तेमाल करके आप शिफ्ट को चेंज कर सकते हो, नेक्स्ट पे जा सकते हो, ठीक है। Next question is LibreOffice Calc में किसी भी वैल्यू को हाईलाइट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पे यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ सेवन आएगा, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एफ सिक्स का करते हैं, कंट्रोल प्लस एफ सेवन का करते हैं, कंट्रोल प्लस एफ एट या फिर कंट्रोल प्लस एफ वन। तो यहाँ पे हम कंट्रोल प्लस एफ एट का यूज़ करते हैं किसी भी वैल्यू को हाईलाइट करना है अगर तो इसके लिए, ठीक है। Next is LibreOffice Calc में किसी सेल का एड्रेस कहाँ पे दिखाई देता है? अगर आपको किसी सेल का एड्रेस चाहिए तो वो कहाँ पे मिलेगा आपको? फॉर्मूला बार में, एड्रेस बुक में, नेम बॉक्स में या फिर नन में। तो किसी भी सेल का एड्रेस जो होगा वो आपको नेम बॉक्स में दिखाई देगा। एड्रेस का मतलब क्या है? देखो मान लो यहाँ पे ऐसे ऐसे ऐसे, ये आपकी क्या है, कॉलम है, ये आपकी रोज है। अब मान लो यहाँ आप जानते हो कि यहाँ से मान लेते हैं ये आपका ए वाला कॉलम है, ये बी कॉलम है, ये सी कॉलम है, ये डी कॉलम है, ये ई कॉलम है and F and so on, यहाँ बहुत सारे होते हैं, ठीक है। ऐसे ही आपका ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है, ये थर्ड रो है एंड ये फोर्थ और सो ऑन, बहुत सी रोज नीचे होती हैं। मैं आपको मान लो इस पर्टिकुलर सेल का एड्रेस पूछूंगी तो क्या बताओगे आप? बताओगे सी, पहले आपकी कॉलम आएगी और फिर टू, सी टू। तो सी टू बनेगा इस सेल का एड्रेस और ये एड्रेस आपको इस पर्टिकुलर सेल को जब आप सिलेक्ट करोगे तो आपको इसका एड्रेस नेम बॉक्स के अंदर दिखाई देगा, ठीक है। नेक्स्ट is Calc में लास्ट सेल का एड्रेस क्या होता है? जो आपका कैल्क होता है उसमें लास्ट सेल का एड्रेस ये होता है, देखो A M J one zero four eight five seven five. A M J हम पढ़ के आए हैं, लास्ट कॉलम ये होता है आपका। और अगर लास्ट सेल का एड्रेस पूछेंगे, जो आपका सबसे लास्ट में सेल होगा यहाँ पे कहीं पे पीछे कहीं पे, उसका एड्रेस होगा A M J one zero four eight five seven five. इतने सारे सेल्स होते हैं देखो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे देखो क्या है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में मंडे से लेकर संडे तक लिखने के लिए क्या करते हैं? अगर आपको मंडे से लेकर संडे तक लिखना है तो इसके लिए आप किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? यहाँ पे देखो मंडे लिखकर राइट डाउन कॉर्नर पकड़कर नीचे की तरफ खींच देंगे, ऐसा करेंगे, या फिर आप मंडे लिखकर एंटर प्रेस कर देंगे, या फिर इक्वल टू वीक फंक्शन का यूज करेंगे, या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पे आप ए का इस्तेमाल करेंगे। मंडे आप लिख देंगे, मान लो ये आपका वो वाला कॉलम है, आपने यहाँ पर मंडे लिख दिया, और इसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा होता है आपका एरो बना हुआ, उसको आप खींचोगे ना तो अपने आप सेवन डेज आ जाएंगे। मंडे के बाद Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ठीक है, तो सात दिन आपके आ जाएंगे। ये तरीका होता है आपका मंडे से लेके संडे तक आपको अगर वीक डेज लिखने हैं, बाकी कोई भी तरीका ठीक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या होगा, देखो लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल के लेफ्ट जाने के लिए किस की का आप यूज़ करते हो। सेल के अगर लेफ्ट जाना है तो क्या करोगे आप, ऑल्ट प्लस टैब करोगे, टैब करोगे, ऑल्ट करोगे या फिर शिफ्ट प्लस टैब। तो हम करेंगे shift plus tab. Next is Libre Office Calc में is equal to ten into twenty divide by four into eight, ये आपका एक पर्टिकुलर क्या है फॉर्मूला लगा लो, एक एक्सप्रेशन है, इसका आंसर क्या आने वाला है, ठीक है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। तो देखो इसे करेंगे सॉल्व, तो यहाँ पे आपका है टेन मल्टीप्लाई है ट्वेंटी डिवाइड बाय है फोर इंटू में क्या है एट। तो आप जानते हो मल्टीप्लाई और डिवाइड की सेम क्या होती है, प्रेसिडेंस होती है, तो हम राइट लेफ्ट टू राइट चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम टेन इंटू ट्वेंटी करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू हंड्रेड आ जाएगा, two hundred divide by four और मल्टीप्लाई बाय एट। इसके बाद हम करेंगे डिवाइड, तो टू हंड्रेड को जब फोर से करेंगे डिवाइड तो क्या आएगा आपका, फिफ्टी आएगा कि नहीं आएगा, और फिफ्टी को जब एट से करेंगे मल्टीप्लाई तो क्या आएगा आपका, फोर हंड्रेड। तो हेंस इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा आपका option number A four hundred. Clear हो गया। अब देखो नेक्स्ट क्या है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में नंबर लेफ्ट अलाइनमेंट और अल्फ़ाबेट राइट अलाइनमेंट होता है। क्या ये स्टेटमेंट जो आपकी है ये ट्रू है या फिर ये फॉल्स है? तो ये आपकी है फॉल्स स्टेटमेंट, ये गलत बात है। नंबर लेफ्ट अलाइनमेंट होता है और अल्फ़ाबेट राइट अलाइनमेंट होता है, ये गलत चीज़ है। आपके जो नंबर है वो क्या होते हैं, आपके राइट अलाइनमेंट होते हैं और अल्फ़ाबेट आपके लेफ्ट वाले होते हैं, ठीक है। तो ये उल्टा लिखा हुआ है दोनों की चीज़ें, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, Libre Office Calc by default एक ऑटो कैलकुलेटर फीचर उपलब्ध कराता है जो कि एक चयनित सीमा परिसर में मानों को प्रदर्शित करता है। तो बिल्कुल ठीक बात है ये ये बिल्कुल ठीक बात है, ये आपकी ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है। Next is Libre Office Calc में पूरे सेल को एक सेल में बदल सकते हैं। अगर मान लो आपका लिब्रे ऑफिस कैल्क है, आपको पूरे सेल को एक सेल में कन्वर्ट करना है तो बिल्कुल आप कर सकते हो मर्ज करके, तो ये आपकी क्या है, ट्रू स्टेटमेंट है। Next is Libre Office Calc and Writer में कंट्रोल प्लस डी का काम सेम होता है क्या? लिब्रे ऑफिस कैल्क और आपका राइटर में कंट्रोल प्लस डी का सेम काम होता है, तो ये आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है, ऐसा नहीं होता।
देखो, लिब्रे ऑफिस राइटर और कैल्क में कंट्रोल प्लस डी के जो काम है वो अलग अलग होते हैं। कैसे? कंट्रोल प्लस डी की अगर बात करें हम राइटर में, तो ये आपके डबल अंडरलाइन के लिए यूज़ होते हैं। राइटर के अंदर कंटेंट पे अगर आपको टेक्स्ट पे डबल अंडरलाइन लगाना है तो इसके लिए इस्तेमाल करते हैं हम कंट्रोल प्लस डी का। और अगर हम बात करिए, आपका राइटर है, ठीक है, राइटर के अंदर ऐसा होता है। अगर बात करें कैल्क की, तो कैल्क में कंट्रोल प्लस डी किस काम आता है आपके? फिल डाउन के लिए, फिल डाउन के लिए। मतलब वही बात है, अगर आपने वन लिखा है और इसको आप क्या करोगे, नीचे की तरफ ले जाओगे तो वन के बाद टू थ्री फोर ये पूरा फिल हो जाएगा, ठीक है, ऐसे बोलते हैं फिल डाउन। तो ये काम करता है आपका कंट्रोल प्लस डी। इसीलिए दोनों के जो काम है दोनों एप्लीकेशंस में अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं और बात करेंगे यहाँ पे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस की। तो यहाँ पे आपके इम्प्रेस के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। अब हम इम्प्रेस के क्वेश्चन को कवर करेंगे। देखो, what is the minimum zoom in LibreOffice Impress. LibreOffice Impress में मिनिमम कितना जूम होता है? तो यहाँ पे टेन है, फाइव है, एट है एंड ट्वेंटी है। तो इसका आंसर है five. Next question is what is the maximum zoom in the LibreOffice Impress. Maximum आप कितना जूम कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे thousand, two thousand, three thousand या फिर फोर थाउजेंड। तो यहाँ पे आप थ्री थाउजेंड को मैक्सिमम जूम में कर सकते हो। Next question is how many slide printed on an A four paper in LibreOffice Impress. A four paper पर कितनी जो स्लाइड होती है वो आ सकती है? सिक्स आ सकती है, नाइन, ट्वेल्व या फिफ्टीन। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे इसका आंसर बनेगा आपका क्या? नाइन, ठीक है। नाइन स्लाइड्स आपके ए फोर पेपर पे, इस तरीके का जो पेपर है इस पे आ सकती हैं प्रिंट करते time. Next is what is the default file extension in LibreOffice Impress. LibreOffice Impress के लिए डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? Dot O D T, dot O D S, dot O D P या फिर पी पी टी एक्स। तो यहाँ पे इसका आंसर है डॉट ओ डी पी। और यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म याद कर लेना, ओपन डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन, ठीक है। Next is which of the following view is not available in LibreOffice Impress. LibreOffice Impress में इनमें से कौन सा व्यू अवेलेबल नहीं होता? आउटलाइन, नोट्स, स्लाइड सॉर्टर या फिर मास्टर। तो आउटलाइन तो होता है, नोट्स भी होता है और स्लाइड सॉर्टर भी होता है जिसमें आपकी सारी स्लाइड्स एक साथ दिखती है। मास्टर व्यू नहीं होता, ठीक है। Next is Which of the following is a slide transition effect? Slide transition effect क्या होता है? जब आप एक स्लाइड देख रहे हो और दूसरी स्लाइड जैसी ही आती है तो कोई इफेक्ट उस पर लगा होता है, उसे बोलते हैं स्लाइड ट्रांजिशन। ठीक है, जैसी आपकी स्लाइड्स चेंज होती है उसके बीच में जो एनिमेशन होता है, जो ट्रांजिशन होता है, उसे बोलते हैं स्लाइड का ट्रांजिशन का इफेक्ट। तो इसमें कौन सा है वो effect? Wipe all over, fine dissolve, bit by bit या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा आपका option number B, fine dissolve. ठीक है, next is what is the shortcut key to exit LibreOffice Impress? LibreOffice Impress से एग्जिट करने के लिए क्या शॉर्टकट की है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Control plus Q, control plus W, control plus W होगा, शिफ्ट प्लस सी या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस डब्ल्यू इसका राइट आंसर बनेगा एग्जिट करने के लिए। नेक्स्ट देखो क्या है, what is the shortcut key to add the new slide in the LibreOffice Impress? LibreOffice Impress में न्यू स्लाइड को ऐड करने के लिए क्या शॉर्टकट की है? Control plus N, control plus M, shift plus N या फिर control plus shift plus N. तो देखो न्यू समझ के आप एन वाला ऑप्शन मत लगा देना, ये सारे क्या है, गलत ऑप्शंस है। Control plus M is the right shortcut key to add the new slide. अगर न्यू स्लाइड डालनी है तो इसके लिए आपको क्या यूज करना पड़ेगा? Control plus M. What is the PowerPoint known as in LibreOffice Impress? ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर यहीं पे गिवन है, यहाँ पे मुझे ऐसे हटाना था इस चीज़ को। What is PowerPoint known as in LibreOffice? तो इसका आंसर होता है इम्प्रेस। ठीक है, गलती से ये भी लिखा गया, तो इसका आंसर इम्प्रेस है। लिब्रे ऑफिस के अंदर इम्प्रेस एप्लीकेशन में आपको प्रेजेंटेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड होती है। ठीक है, अब देखो what is the shortcut key for slide show from the current slide of the presentation. अगर आपको स्लाइड शो करना है करंट स्लाइड ऑफ प्रेजेंटेशन से तो उसके लिए शिफ्ट प्लस एफ फाइव है, और अगर स्टार्टिंग से करना है तो एफ फाइव है। ठीक है, करंट स्लाइड से करना है अगर स्लाइड शो तो उसके लिए क्या है shortcut key? Shift plus F five, और अगर स्टार्टिंग से करना है तो उसके लिए एफ फाइव। याद रख लेना, इन दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार बच्चे। ठीक है, नेक्स्ट देखो यहाँ पे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में कौन सा अलाइनमेंट नहीं होता? Central alignment, left alignment, right alignment या फिर जस्टिफिकेशन। तो जस्टिफिकेशन यहाँ पे नहीं होता, ये आपका किसमें होता है? राइटर में होता है। ठीक है, next is LibreOffice Impress में मैक्रोज कमांड किस मेन्यू में होती है? मैक्रोज कमांड किस मेन्यू में होती है? इंसर्ट में, स्लाइड में, टूल्स में या फिर नन में। तो ये आपके टूल्स में होती है। किस में होती है? टूल्स में। ये इसका आंसर ये था। ठीक है, देखो मैक्रोज कमांड क्या होता है? अगर आपको कोई भी ऐसी कमांड है या फिर कोई भी ऐसे टेक्स्ट है जो आपको बार बार नहीं फॉलो करना, उसका आप मैक्रो बना सकते हो और उसे बार बार यूज़ कर सकते हो instead of doing it again and again. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या है आपका, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस किस तरह का प्रोग्राम है? तो लिब्रे ऑफिस जो इम्प्रेस है वो क्या है? स्प्रेडशीट है, वर्ड प्रोसेसिंग है, प्रेजेंटेशन है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये आपका क्या होता है? प्रेजेंटेशन, ठीक है। जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में आपका होता है पीपीटी के लिए पावर पॉइंट, उस तरीके से यहाँ पे इम्प्रेस काम करता है फॉर the presentation, ठीक है। Next is Libre Office Impress में बने प्रेजेंटेशन का बाय डिफ़ॉल्ट नाम क्या होता है? जो भी आप प्रेजेंटेशन बनाते हो लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में, इसका बाय डिफ़ॉल्ट एक नाम होता है, वो क्या होता है? S H W one, slide one, presentation one या फिर अनटाइटल्ड वन। तो यहाँ पे इसका नाम होता है क्या? अनटाइटल्ड वन होता है, ठीक है। Next is Libre Office Impress में कौन सी फाइल का प्रारूप नहीं जोड़ा जाता है? जे पी ई जी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिफ का कर सकते हैं, वेव का कर सकते हैं, एच टी एम एल का इस्तेमाल इम्प्रेस में नहीं कर सकते, ठीक है। Option number B is correct. Next is Libre Office presentation को किस नाम से जाना जाता है? तो लिब्रे ऑफिस प्रेजेंटेशन को हम जानते हैं इम्प्रेस के नाम से। Jump to last edited slide पर जाने की शॉर्टकट की क्या है? अगर आपको लास्ट एडिटेड स्लाइड पर जाना है, जो हमने लास्ट अभी एडिटिंग करी है जिस स्लाइड की, उस पर जाना है, तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की होता है? कंट्रोल प्लस नंबर उस स्लाइड का, alt plus shift plus F five, shift plus F five या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा option number B, alt plus shift plus F five, ठीक है। इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। साइड पेन का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? तो साइड पेन का जो ऑप्शन है आपका वो किस पर्टिकुलर मेन्यू में अवेलेबल होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा? व्यू में, पेज लेआउट में, इंसर्ट में या फिर फॉर्मेट में। तो आपका किस में होता है? व्यू में होता है साइड पेन का ऑप्शन, ठीक है। जो साइड में आपका ऐसे पेन बना आता है जिसके अंदर आपकी स्लाइड्स बनी होती है शॉर्ट फॉर्म में, जो आपकी शॉर्टकट्स में जिनके स्क्रीनशॉट्स लगे होते हैं, वो आपका साइड पेन कहलाता है, वो व्यू में होता है, ठीक है। नेक्स्ट is slide transition का ऑप्शन किस में होता है? ठीक है, स्लाइड में होता है, व्यू में होता है, वन एंड टू दोनों में होता है, या फिर इंसर्ट में होता है। तो वो कहाँ पे होता है आपका? व्यू में होता है और स्लाइड में भी होता है। ओके, तो यहाँ पे दोनों करेक्ट है, तो यहाँ पे option number C is correct, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिब्रे ऑफिस ड्रॉ में रूलर की शॉर्टकट की क्या है? Control plus shift plus R, shift plus F three, control plus alt plus O या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पे control plus shift plus R is the right answer, ठीक है। Next is Libre Office Impress में कितने मेन्यू होते हैं, कितने मेन्यूज जो होते हैं वो होते हैं? तो यहाँ पे इसका आंसर क्या बनेगा आपका? Option number C, total ten menus available होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका व्यू, एडिट, इंसर्ट, इस तरीके से, ठीक है।
नेक्स्ट is impress में टेक्स्ट बॉक्स के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? टेक्स्ट बॉक्स अगर आपको चाहिए तो उसके लिए एफ थ्री करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ टू करेंगे, शिफ्ट प्लस एफ टू या फिर एफ टू। तो सिर्फ एफ टू करोगे तो आपको टेक्स्ट बॉक्स मिल जाएगा, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स के लिए सिर्फ एफ टू से ही काम चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, ये लास्ट क्वेश्चन है आपके इम्प्रेस का। इम्प्रेस में प्रीवियस स्लाइड पर जाने के लिए किस की का यूज़ करते हैं? तो पिछली स्लाइड पर जाने के लिए एन दबाते हैं, एम, डब्ल्यू या फिर पी। तो प्रीवियस के लिए हम पी वाली की का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ तक हमारे पांच चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। अभी हमारे कुछ चैप्टर्स बचे हैं, उन्हें भी कवर करेंगे। तो अगर अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ। और जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो आगे आने वाली सारी वीडियोस और अपडेट्स के लिए, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। वेबसाइट का एड्रेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? User I D, U R L, time stamp या फिर ये सभी। तो बहुत ही आसान सा आपका आंसर है, यू आर एल आपका वेबसाइट का एड्रेस होता है, ठीक है। किसी भी वेब पेज का आपका जो एड्रेस है ऑन the internet उसे हम बोलते हैं यू आर एल। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, अभी हमने देखी भी थी ऊपर क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन is internet से संबंधित एफ टी पी शब्द का पूरा मतलब क्या है? तो यहाँ पे आपसे एफ टी पी प्रोटोकॉल की फुल फॉर्म पूछी है। File transfer protocol, file transfer problem, file transfer previous या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बहुत ही आसान सी फुल फॉर्म है फाइल ट्रांसफ़र आपकी प्रोटोकॉल। अगर आपको मिलता है फाइल ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल तो वो गलत होगी, file transfer protocol is the correct answer. Next is Bharat में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो पंद्रह अगस्त नाइनटीन नाइंटी फाइव इस दिन आपकी इंटरनेट की स्टार्टिंग हुई थी इन इंडिया। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपकी हिस्ट्री से क्वेश्चन है। नेक्स्ट is pan का पूर्ण रूप क्या है? तो यहाँ पे जो है पैन है, ये आपका पैन कार्ड वाला पैन नहीं है, ये आपका एक नेटवर्क होता है, ठीक है। परमानेंट अकाउंट नंबर ये आपका पैन कार्ड होता है, ये आपका होता है पैन कार्ड, जो आपका पर्सनल पैन कार्ड होता है ना बैंक में जिसे आप लगाते हो, ये वो वाला होता है, उसकी फुल फॉर्म होती है परमानेंट अकाउंट नंबर। लेकिन अगर बात करें इस वाले पैन की तो इसका मतलब क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क या फिर परमानेंट एरिया नेटवर्क। तो इसको हम बोलते हैं personal area network. For example अगर हम बात करें तो आपके ब्लूटूथ की, ठीक है, तो ब्लूटूथ में आपका क्या होता है, एक पर्टिकुलर रेंज होती है, अप्रॉक्सीमेटली टेन मीटर की रेंज के अंदर ही आप कम्युनिकेशन कर सकते हो, तो वो आपका होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। एक पर्सन के पर्सनल जोन में ही कनेक्टिविटी कर सकते हैं, ठीक है। तो example of PAN is Bluetooth. Next is world wide web डब्ल्यू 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 मानक किसके द्वारा बनाया गया है? ठीक है, तो वर्ल्ड वाइड वेब को किसने बनाया है? तो यहाँ पे आप सब जानते हो कि सभी स्टैंडर्ड्स को बनाने वाली एक ही ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है वर्ल्ड वाइड कंसोर्टियम। ठीक है, तो इसको आप डब्ल्यू थ्री सी भी कहते हो, डब्ल्यू थ्री सी इसी का ही नाम है। ठीक है, नेक्स्ट is निम्न में से कौन सा ब्राउज़र नहीं है? तो कौन सा इनमें से ब्राउज़र नहीं है? क्रोम होता है, फायरफॉक्स होता है, सफारी होता है, गूगल प्लस। गूगल प्लस आपकी गूगल के एक एप्लीकेशन है, ये आपका ब्राउज़र नहीं है, तो ये आपका आंसर सही बन गया। वेबसाइट नाम में एच टी टी पी क्या है? वेबसाइट का नाम जैसे है H T T P Google dot com, this is the website name. यहाँ पे एच टी टी पी क्या है? होस्ट है, वेबसाइट का नाम है, प्रोटोकॉल है या फिर टॉप लेवल डोमेन है। तो यहाँ पे ये क्या है आपका प्रोटोकॉल है। क्या है? प्रोटोकॉल। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? I hope सब जानते होंगे, जो जानते हैं उसे कमेंट में लिख देना। नेक्स्ट is किस टोपोलॉजी में नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल से कनेक्ट किए जाते हैं? कौन सी टोपोलॉजी में सभी नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल के साथ जुड़े होते हैं? जैसे हम बोलते हैं बैकबोन केबल। क्या बोलते हैं? Backbone cable. मैंने इन डिटेल में आपको पढ़ाया था नेटवर्क टोपोलॉजीज, और उसके अंदर एक केबल किस में होती है आपकी? बस टोपोलॉजी में। ठीक है, और ये क्या करता है आपका बेसिकली मल्टी पॉइंट यहाँ पे आपकी कनेक्टिविटी होती है। नेक्स्ट is web page का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है उसे क्या बोलते हैं? यू आर एल बोलते हैं, एंकर बोलते हैं, रेफरेंस बोलते हैं या फिर हाइपरलिंक। तो उसे बोलते हैं हाइपरलिंक। मैंने आपको हाइपरलिंक और हाइपरमीडिया में डिफरेंस बताया था इन the videos, तो अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हो एम वन are five की वीडियोस, आपको मिल जाएगा ये वाला कंटेंट और इनमें डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, हाइपर मीडिया कैसे बनता है, हाइपर टेक्स्ट कैसे बनता है, हाइपर लिंक क्या होता है, मैंने आपको सब कुछ बताया हुआ है। नेक्स्ट is जो डिवाइस दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ता है उसे क्या कहा जाता है? ऐसा कोई डिवाइस जो दो या दो से ज़्यादा नेटवर्क्स को जोड़ता है, और एक चीज़ और याद रखना, वो जो नेटवर्क्स हैं वो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इसका कीवर्ड होता है, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रोटोकॉल का मतलब क्या है? सेट ऑफ रूल्स, मतलब कुछ ऐसे रूल हैं जो हम फॉलो करेंगे। जैसे कि आप रोड पे चलते हो तो रोड पे चलते वक्त आप कुछ रूल्स का इस्तेमाल करते हो, ठीक है, यूज़ करते हो ना कि आपको राइट में चलना है, लेफ्ट में चलना है, जेब्रा क्रॉसिंग कब क्रॉस करनी है, तो ये कुछ प्रोटोकॉल है जो सबको फॉलो करने पड़ते हैं। अगर आप रोड पर जा रहे हो तो आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आप कम्युनिकेशन कर रहे हो तो आपको प्रोटोकॉल्स का ध्यान रखना पड़ता है। सेट ऑफ रूल्स होते हैं बेसिकली, ये क्या होते हैं? Set of rules. तो ऐसा डिवाइस जो दो या दो से अधिक नेटवर्क्स को जोड़ने का काम करता है और वो आपके नेटवर्क्स अलग अलग प्रोटोकॉल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, उस डिवाइस का नाम होता है गेटवे। क्या होता है? गेटवे।
बस नहीं होता, रोडवे कुछ होता नहीं है, गेटवे होता है, पाथवे कुछ होता नहीं है, ठीक है। एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? ऐसे क्वेश्चन के आंसर मैं नहीं दूंगी, आपको पता है इसका आंसर क्या है। नेक्स्ट is website का एड्रेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? किसी भी वेबसाइट का एड्रेस क्या होता है? अगेन ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, C is right answer. Next is modem का पूरा नाम क्या होता है? जो मॉडेम है उसका उसकी फुल फॉर्म क्या होती है पूरी, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Modulator, demodulation, modulator, demodulator, modulator, discussion या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो क्या होती है आपकी मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। वेबसाइट का एड्रेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? User I D, U R L, time stamp या फिर ये सभी। तो बहुत ही आसान सा आपका आंसर है, यू आर एल आपका वेबसाइट का एड्रेस होता है, ठीक है। किसी भी वेब पेज का आपका जो एड्रेस है ऑन the internet उसे हम बोलते हैं यू आर एल। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, अभी हमने देखी भी थी ऊपर क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन is internet से संबंधित एफ टी पी शब्द का पूरा मतलब क्या है? तो यहाँ पे आपसे एफ टी पी प्रोटोकॉल की फुल फॉर्म पूछी है। File transfer protocol, file transfer problem, file transfer previous या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बहुत ही आसान सी फुल फॉर्म है फाइल ट्रांसफ़र आपकी प्रोटोकॉल। अगर आपको मिलता है फाइल ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल तो वो गलत होगी, file transfer protocol is the correct answer. Next is Bharat में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो पंद्रह अगस्त नाइनटीन नाइंटी फाइव इस दिन आपकी इंटरनेट की स्टार्टिंग हुई थी इन इंडिया। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपकी हिस्ट्री से क्वेश्चन है। नेक्स्ट is pan का पूर्ण रूप क्या है? तो यहाँ पे जो है पैन है ये आपका पैन कार्ड वाला पैन नहीं है, ये आपका एक नेटवर्क होता है, ठीक है। परमानेंट अकाउंट नंबर ये आपका पैन कार्ड होता है, ये आपका होता है पैन कार्ड, जो आपका पर्सनल पैन कार्ड होता है ना बैंक में जिसे आप लगाते हो, ये वो वाला होता है, उसकी फुल फॉर्म होती है परमानेंट अकाउंट नंबर। लेकिन अगर बात करें इस वाले पैन की तो इसका मतलब क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क या फिर परमानेंट एरिया नेटवर्क। तो इसको हम बोलते हैं personal area network. For example अगर हम बात करें तो आपके ब्लूटूथ की, ठीक है, तो ब्लूटूथ में आपका क्या होता है, एक पर्टिकुलर रेंज होती है, अप्रॉक्सीमेटली टेन मीटर की रेंज के अंदर ही आप कम्युनिकेशन कर सकते हो, तो वो आपका होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। एक पर्सन के पर्सनल जोन में ही कनेक्टिविटी कर सकते हैं, ठीक है। तो example of PAN is Bluetooth. Next is world wide web, W W W मानक किसके द्वारा बनाया गया है? ठीक है, तो वर्ल्ड वाइड वेब को किसने बनाया है? तो यहाँ पे आप सब जानते हो कि सभी स्टैंडर्ड्स को बनाने वाली एक ही ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है वर्ल्ड वाइड कंसोर्टियम, ठीक है। तो इसको आप डब्ल्यू थ्री सी भी कहते हो, डब्ल्यू थ्री सी इसी का ही नाम है, ठीक है। नेक्स्ट is निम्न में से कौन सा ब्राउज़र नहीं है? तो कौन सा इनमें से ब्राउज़र नहीं है? क्रोम होता है, फायरफॉक्स होता है, सफारी होता है, गूगल प्लस। गूगल प्लस आपकी गूगल की एक एप्लीकेशन है, ये आपका ब्राउज़र नहीं है, तो ये आपका आंसर सही बन गया। वेबसाइट नाम में एच टी टी पी क्या है? वेबसाइट का नाम जैसे है H T T P Google dot com, this is the website name. यहाँ पे एच टी टी पी क्या है? होस्ट है, वेबसाइट का नाम है, प्रोटोकॉल है या फिर टॉप लेवल डोमेन है। तो यहाँ पे ये क्या है आपका प्रोटोकॉल है। क्या है? प्रोटोकॉल। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? I hope सब जानते होंगे, जो जानते हैं उसे कमेंट में लिख देना। नेक्स्ट is, किस टोपोलॉजी में नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल से कनेक्ट किए जाते हैं? कौन सी टोपोलॉजी में सभी नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल के साथ जुड़े होते हैं? जैसे हम बोलते हैं बैकबोन केबल। क्या बोलते हैं? Backbone cable. मैंने इन डिटेल में आपको पढ़ाया था नेटवर्क टोपोलॉजीज, और उसके अंदर एक केबल किस में होती है आपकी? बस टोपोलॉजी में, ठीक है। और ये क्या करता है आपका बेसिकली मल्टी पॉइंट यहाँ पे आपकी कनेक्टिविटी होती है। नेक्स्ट is, web page का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है उसे क्या बोलते हैं? यू आर एल बोलते हैं, एंकर बोलते हैं, रेफरेंस बोलते हैं या फिर हाइपरलिंक। तो उसे बोलते हैं हाइपरलिंक। मैंने आपको हाइपरलिंक और हाइपरमीडिया में डिफरेंस बताया था इन the videos, तो अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हो एम वन are five की वीडियोस, आपको मिल जाएगा ये वाला कंटेंट और इनमें डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। हाइपर मीडिया कैसे बनता है, हाइपर टेक्स्ट कैसे बनता है, हाइपर लिंक क्या होता है, मैंने आपको सब कुछ बताया हुआ है। नेक्स्ट is, जो डिवाइस दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ता है उसे क्या कहा जाता है? ऐसा कोई डिवाइस जो दो या दो से ज़्यादा नेटवर्क्स को जोड़ता है, और एक चीज़ और याद रखना, वो जो नेटवर्क्स हैं वो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इसका कीवर्ड होता है, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रोटोकॉल का मतलब क्या है? सेट ऑफ रूल्स, मतलब कुछ ऐसे रूल हैं जो हम फॉलो करेंगे। जैसे कि आप रोड पे चलते हो तो रोड पे चलते वक्त आप कुछ रूल्स का इस्तेमाल करते हो, ठीक है, यूज़ करते हो ना कि आपको राइट में चलना है, लेफ्ट में चलना है, जेब्रा क्रॉसिंग कब क्रॉस करनी है, तो ये कुछ प्रोटोकॉल है जो सबको फॉलो करने पड़ते हैं। अगर आप रोड पे जा रहे हो तो आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आप कम्युनिकेशन कर रहे हो तो आपको प्रोटोकॉल्स का ध्यान रखना पड़ता है। सेट ऑफ रूल्स होते हैं बेसिकली, ये क्या होते हैं? Set of rules. तो ऐसा डिवाइस जो दो या दो से अधिक नेटवर्क्स को जोड़ने का काम करता है और वो आपके नेटवर्क्स अलग अलग प्रोटोकॉल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, उस डिवाइस का नाम होता है गेटवे। क्या होता है? गेटवे।
बस नहीं होता, रोडवे कुछ होता नहीं है, गेटवे होता है, पाथवे कुछ होता नहीं है, ठीक है। एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? ऐसे क्वेश्चन के आंसर मैं नहीं दूंगी, आपको पता है इसका आंसर क्या है। नेक्स्ट is website का एड्रेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? किसी भी वेबसाइट का एड्रेस क्या होता है? अगेन ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, C is right answer. Next is modem का पूरा नाम क्या होता है? जो मॉडेम है उसका उसकी फुल फॉर्म क्या होती है पूरी? उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Modulator, demodulation, modulator, demodulator, modulator, discussion, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो क्या होती है आपकी? मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल क्या है? तो यहाँ पे इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल पूछा गया है, तो क्या वो एच टी एम एल होता है, क्या वो जावा होता है, T C P I P होता है, या फिर ये सभी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका राइट आंसर बनेगा T C P I P, ठीक है। T C P I P इसका होता है स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल और इसकी फुल फॉर्म होती है transmission control protocol, internet protocol, ठीक है। नेक्स्ट is Mac address कितने बिट्स का होता है? तो मैक एड्रेस जो होता है वो आपका कितने बिट्स का होता है? वो आपका होता है अड़तालीस बिट्स का। मैक एड्रेस को हम फिजिकल एड्रेस भी कहते हैं। MAC address is also called as physical address, ठीक है। तो ये होता है अड़तालीस बिट्स का और ये एड्रेस किसी भी डिवाइस का होता है जो कि फिक्स्ड होता है, जो कि हमेशा के लिए सेम रहता है, ठीक है। I P address क्या होता है? हर बार चेंज होता है अकॉर्डिंग टू the network, लेकिन फिजिकल एड्रेस किसी भी डिवाइस का कांस्टेंट होता है, स्टैटिक रहता है। नेक्स्ट is internet के लिए पैसा किसे देते हैं? अगर आपको इंटरनेट सर्विस चाहिए तो आप किसको पेमेंट करके आते हो? आप करते हो internet service provider I S P. I S P की फुल फॉर्म होती है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो इंटरनेट सर्विस लेने के लिए हम इनको पेमेंट करते हैं और फिर हमें किसी भी कंपनी का नेटवर्क कनेक्शन मिल जाता है। नेक्स्ट is जब भी कोई यूज़र किसी वेबसाइट को ओपन करता है तो मुख्य पेज को क्या कहते हैं? जब भी आप किसी भी वेबसाइट खोलते हो तो सबसे सामने वाला पेज जो आपको दिखता है उसे क्या बोलते हैं? Dead end, home page, front page या फिर बैक एंड पेज। तो उसे बोलते हैं क्या? Home page. The first page of any website is called as the home page, ठीक है। इसे बोलते हैं main page, main page. Next is कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट में कनेक्ट क्लाइंट को I P address assign करता है? अगर आपके इंटरनेट से बहुत से क्लाइंट जुड़े हुए हैं तो उन क्लाइंट्स को हर एक I P address दिया जाएगा हर एक क्लाइंट को, तो वो कौन असाइन करता है? R P C, I P, D H C P या फिर टी सी पी। टी सी पी तो एक प्रोटोकॉल है जो आपके नेटवर्क के कनेक्शन को हेल्प करेगा, लेकिन जो I P address है वो आपको देगा कौन? डी एच सी पी, डायनामिक, इसकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, डायनामिक होस्ट Configuration protocol, configuration protocol, ठीक है। Next question is Internet Explorer क्या है? Search engine, browser program, database या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो क्या ये सर्च इंजन है, क्या ये आपका ब्राउजर प्रोग्राम है या ये डेटाबेस है? तो जो आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है वो आपका होता है ब्राउज़र प्रोग्राम, ठीक है। ये आपका क्या होता है? ब्राउज़र होता है, ये सर्च इंजन नहीं होता, ये ब्राउज़र प्रोग्राम है। एक क्या है, ये वेब ब्राउज़र है। आप सब लोग जानते हो इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये आपके सिस्टम में आपके विंडोज़ के साथ ही आता है, माइक्रोसॉफ्ट में वेब ब्राउज़र, ठीक है। नेक्स्ट is N I C का पूर्ण रूप क्या है? एन आई सी की फुल फॉर्म पूछी है यहाँ पे, national internet network information centre, network interface card या फिर नेटवर्क इंटरफेस कोड। तो यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म होती है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। अगर ये कार्ड आपके सी पी यू के साथ नहीं है अटैच्ड तो आपके सिस्टम में नेटवर्क की कनेक्टिविटी नहीं आ पाएगी, ठीक है। इसी के साथ आप लैन को जोड़ सकते हो, तो इसीलिए N I C is a very important thing for network connectivity. Next is I P V six address का साइज क्या है? ऐसा क्वेश्चन लास्ट टाइम देखा गया है, I P V four और I P V six के एड्रेस की बिट्स पूछी हुई थी लास्ट पेपर में, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दो स्टार लगा लो, ठीक है। तो आपके जो I P address होते हैं उनके अभी दो वर्जन अवेलेबल हैं, एक आपका I P V four और जो करंटली अभी यूज़ कर रहे हैं वो आपका है I P V six. दोनों की नंबर ऑफ बिट्स पूछते हैं उनके एड्रेस की कितनी होती है। तो I P V six में आपकी होती है वन ट्वेंटी एट बिट्स, कितनी होती है? One twenty eight bits. और I P V four में कितनी होती है ये अभी आगे हम पढ़ने वाले हैं क्वेश्चंस में, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी एट बिट्स होती है, बाइट्स नहीं होती है। और अगर आपसे बाइट्स में पूछ लेंगे तो आप बता सकते हो। देखो अगर मैं बात करूँ वन बाइट की, आप जानते हैं हमने डिस्कस किया था, वन बाइट जो होते हैं वो आपके एट बिट्स के इक्वल होते हैं, एट बिट्स के इक्वलेंट होते हैं आपके क्या, वन बाइट। तो अगर आपको पूछा जाए कि आपके I P V six में कितनी आपकी बाइट होती है, तो आप वन ट्वेंटी एट को डिवाइड करेंगे एट से, तो यहाँ पे देखो वन और आपका सिक्सटीन, ठीक है। तो सिक्सटीन बाइट्स होती हैं यहाँ पे, सिक्सटीन बाइट्स होती है आपकी किसके अंदर, I P V six के अंदर। आप इसे वन ट्वेंटी एट बिट्स बोलो या फिर सिक्सटीन बाइट्स बोलो, दोनों का मतलब बिल्कुल सेम है, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, आई I S P का पूर्ण रूप क्या है? तो I S P की फुल फॉर्म पढ़ी है अभी हमने, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। टी सी पी का पूर्ण रूप क्या है? तो टी सी पी का पूर्ण रूप क्या है? Total call protocol, transmission control protocol, transmission call protocol या फिर ट्रांसमिशन सर्किट प्रोटोकॉल। काफ़ी आसान और काफ़ी इंपॉर्टेंट इसकी फुल फॉर्म है transmission control protocol. Next is internet पर उपलब्ध सुविधाएं हैं F T P, email, e commerce या फिर सभी। तो देखो एफ टी पी क्या होता है आपका? फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये एक इंटरनेट सर्विस है। नेक्स्ट is email, आप नेट के बिना नहीं कर सकते। ई कॉमर्स, जो आपका बिजनेस होता है ऑनलाइन ई कॉमर्स, उसे भी आप इंटरनेट की हेल्प के बिना नहीं कर सकते। It means ये सारी आपकी एप्लीकेशंस है ऑफ the internet. तो यहाँ पे option number D is the right answer. Next is SIM, जो आप सिम यूज़ करते हो अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Subscribers identity module, subscribers identity machine, self identity machine या फिर सेल्फ आइडेंटिटी मॉड्यूल। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए है? इस जी का क्या मतलब है यहाँ पे? ग्लोबल, गवर्नमेंट, जनरेशन या फिर गूगल। जो आप two G, three G, four G, five G भी आ गए अब तो, तो ये नेटवर्क्स आप यूज़ करते हो इंटरनेट के लिए। तो ये क्या है? जी मतलब generation, second generation, third generation, fourth and fifth generation अब आ चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट is Bluetooth प्रौद्योगिकी संभव बनाती है, क्या करती है आपकी ब्लूटूथ? देखो उपकरणों के बीच वायरलेस संचार को, मोबाइल फ़ोन पर सिग्नल प्रसारण को, लैंडलाइन से मोबाइल फ़ोन संचार या फिर सैटेलाइट टेलीफोन संचार। तो आप जानते हो जो आपका बी टी होता है ब्लूटूथ, उससे आप क्या करते हो, आसपास के सारे डिवाइस के अंदर आप कनेक्शन बना के उसमें कोई भी जो फाइल है, डेटा है, ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो उपकरणों के बीच वायरलेस कम्युनिकेशन को पॉसिबल करता है आपका Bluetooth. Option number A is correct. Clear. Next is देखो यहाँ पे क्या है, इंटरनेट से संबंधित एफ टी पी शब्द का पूरा मतलब क्या है? तो हम देख चुके हैं एफ टी पी का मतलब क्या होता है, file transfer protocol. Option number A is correct. Next is I M E I, again important, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? I M E I का फुल फॉर्म क्या है? Internet mobile equipment identity, international mobile equipment identity, international mobile inquiry identity या फिर इनमें से कोई नहीं। आप जानते होंगे कि जब भी आपका फ़ोन वगैरह गुम हो जाता है तो आपसे जो आपके सर्विस प्रोवाइडर है वो आपसे आपके फ़ोन का, आपके डिवाइस का I M E I number मांगते हैं। तो उसकी फुल फॉर्म होती है international mobile equipment identity. Option number B is correct. Next is I P V four, आ गया वो क्वेश्चन। इसका एड्रेस जो होता है वो कितने बिट का होता है? सिक्सटीन, थर्टी टू, सिक्सटी फोर या फिर वन ट्वेंटी एट। तो ये होता है थर्टी टू बिट्स का, ठीक है।
फिर से चलेंगे ऊपर, देखो ये आपका होता है थर्टी टू बिट्स का, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, अपने पास रख लेना, ठीक है। और अगर आपसे बाइट पूछेंगे तो आप थर्टी टू को जब एट बिट से डिवाइड करोगे तो इसका आंसर आएगा फोर, ठीक है। तो फोर बाइट्स बोलो या फिर थर्टी टू बिट्स बोलो I P V four के लिए, और यहाँ पर वन ट्वेंटी एट बिट्स बोलो या फिर सिक्सटीन बाइट्स बोलो, दोनों सेम चीज़ है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल के लिए यूज़ किया जाता है? ईमेल को सेंड करने के लिए किस पर्टिकुलर प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं? S M T P, F T P, T C P I P या फिर I R C. तो इसका आंसर है S M T P. S M T P की फुल फॉर्म भी पूछते हैं, simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol. इस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करके हम ईमेल सेंड कर सकते हैं किसी भी यूज़र को। लेकिन इसमें एक चीज़ और होती है, आप सिर्फ ईमेल को सेंड कर सकते हो, इससे रिसीव नहीं कर सकते। रिसीव करने के लिए हमारे पास दो प्रोटोकॉल है, एक होता है आपका I I map, internet message access protocol, और एक आपका होता है POP three, post office protocol. Post office protocol three मतलब वर्जन थ्री, और I map is internet message access protocol. ये दो प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल करके आप मैसेज को, ईमेल को रिसीव कर सकते हो, ठीक है। Next is which of the following symbol separates the two parts of an email address. Email address के अंदर दो पार्ट होते हैं। अब यहाँ से आपका नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो गया, ठीक है, जिसमें हम ईमेल के बारे में पढ़ेंगे और जो अलग चीज़ें वो पढ़ेंगे। देखो यहाँ पे क्या है, ईमेल एड्रेस में आपके दो पार्ट होते हैं, आपको मैंने बताया था, एक होता है डोमेन नेम, एक होता है आपका होस्ट का नाम, ठीक है। तो यहाँ पे उनको सेपरेट करने के लिए आप किसका, किस सिंबल का यूज़ करते हो, अंडरस्कोर का, एट the rate का, एंड का, या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर आप सब लोग जानते हो, आप सबके पास ईमेल आईडीज़ हैं, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं किसका, एट the rate का। एट the rate का इस्तेमाल करके आप क्या करते हो, अपने ईमेल को आप सेपरेट कर सकते हो। Next is usually the email address is in, आपका जो ईमेल एड्रेस है वो किस में होता है usually, lower case, upper case, proper case या फिर ऑल ऑफ these. तो यूजुअली किस में होता है आपका, लोअर केस में। जैसे कि हम ऐसे लिखते हैं स्मॉल कैप्स में O level Adda at the rate Gmail dot com, तो ये क्या है आपका लोअर केस में है।
ठीक है, और ये आपका होस्ट का नाम है, इतना यहाँ तक ए है, और एट the rate के बाद ये आपका डोमेन है, ठीक है, इस तरीके से करते हैं। Now next is which of these is the easiest way of communication. सबसे आसान तरीका क्या होता है कम्युनिकेशन का? ईमेल करना, फैक्स करना, टेलीफोन या फिर लेटर। सबसे आसान होता है आपका ईमेल करना। देखो टेलीफोन करोगे तो क्या होता है, आपको यहाँ पर फ़ोन करना पड़ेगा, फिर वेट करना पड़ेगा, वो फ़ोन उठाएगा तभी आपकी बात हो पाएगी। मैसेज यहाँ पर पहुँचेगा या फिर नहीं, ये डिपेंड करता है कि आपके जो भी रिसीवर है उसने आपके फ़ोन को उठाया या फिर नहीं उठाया। लेटर में भी सेम चीज़ है, आपको यहाँ पे टाइम भी लगता है और रिसीव होगा या नहीं पता नहीं, ठीक है। मान लो बीच में कहीं गुम हो गया, कुछ भी हो गया, मिस हैपनिंग हो गई, एड्रेस नहीं मिल पाया तो अब नहीं पहुँच पाया। फैक्स का भी यही होता है कि यहाँ पर डिपेंड करता है कि उसकी मशीन वहाँ पे ऑन है तो फैक्स वहाँ पे पहुँचा नहीं पहुँचा, ठीक है। लेकिन ईमेल जो होता है वो वहाँ पे पहुँचता ही पहुँचता है। आपने अगर यहाँ से सेंड कर दिया तो वहाँ पर ईमेल आएगा ही आएगा, बस उसको इंटरनेट ऑन करना है और ईमेल ले लेना है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बीच में आपकी ईमेल कोई रोक लेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। ईमेल अगर आपने सेंड कर दिया तो वो आपके रिसीवर को मिलनी ही मिलनी है। तो सबसे फास्टेस्ट और सबसे ईजीएस्ट वे ऑफ कम्युनिकेशन होता है आपका ईमेल, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे, यहाँ पे देखो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट देखो, what do you need to do before you delete the messages from your inbox. ठीक है, अगर आपको मैसेज डिलीट करने हैं अपने इनबॉक्स से तो उसके पहले आप क्या करोगे? Erase the messages, deselect the messages, select the messages या फिर बैक स्पेस the messages. ठीक है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इरेज करेंगे मैसेजेस को, सेलेक्ट करेंगे या फिर डी सेलेक्ट करेंगे या फिर बैक स्पेस करेंगे। तो पहले क्या करेंगे, हम उन्हें सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ही तो आप उन्हें इरेज कर पाओगे ना, ठीक है। मतलब अगर आपको अपने इनबॉक्स में से, इनबॉक्स क्या होता है, एक वो एरिया जहाँ पे आपके जो भी रिसीव्ड मेल है वो आते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपके रिसीव्ड मेल है वो आते हैं। अगर आपको उस किसी भी मेल को डिलीट करना है, मतलब जो भी किसी किसी यूज़र ने आपको सेंड करी है ईमेल, वो आपके इनबॉक्स में आती है, उनको डिलीट करने के लिए पहले आपको उन मैसेजेस को सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसी के बाद डिलीट कर पाओगे, ठीक है। तो option number C is correct. Next is to move the messages, point to the message and then. अगर आपको मैसेज वाला जो आपका टैब होता है उसे मूव करवाना है तो क्या करोगे आप, पहले उस मैसेज पे जाओगे, पॉइंट लगाओगे अपना कर्सर, और उसके बाद क्या करोगे, point to the folder you want to move, click the mouse and drag it, double click the messages या फिर नन ऑफ these. तो आप अपने माउस को ड्रैग करोगे और आप जहाँ पे भी उसे मूव करवाना चाहते हो वहाँ पे वो मूव हो जाएगा, ठीक है। Next is mail access start with client when user needs to download email from the, ठीक है। जो मेल एक्सेस है वो स्टार्ट होता है जब आपका यूजर डाउनलोड करता है ईमेल को फ्रॉम the. तो ईमेल कहाँ से डाउनलोड होगी, मेल बॉक्स से, मेल सर्वर से, मेल होस्ट से या फिर इंटरनेट से। तो कहाँ से होगी, मेल बॉक्स से।
Next is under the Digital India initiative dash had developed online registration system. तो किस आपके सेंटर ने ऑनलाइन का जो सिस्टम है अपने आप को रजिस्टर करने का वो बनाया है? Nationality information centre, nation information centre या फिर नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर या फिर नेशनलिज्म इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। तो इसका आंसर है national informatics centre. Next is which of the following is the most popular social networking site on the internet. इनमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है? माई स्पेस, फेसबुक, ऑर्कुट या फिर फ्रेंडसेट। तो मोस्ट पॉपुलर इनमें से कौन सी है? फेसबुक। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, what services are available on Umang. Umang आपकी एक एप्लीकेशन है, गवर्नमेंट एप्लीकेशन, जो आपको ई गवर्नेंस सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। ई गवर्नेंस सर्विसेज मतलब आप बहुत सारी गवर्नमेंट सर्विसेज को इस एप्लीकेशन से एक्सेस कर सकते हो। ई गवर्नेंस सर्विसेज के लिए एप्लीकेशन है और यहाँ पे E P F O, C B S E और पेंशन पोर्टल जैसी सर्विसेज का आप लाभ उठा सकते हो। तो यहाँ पे all of the above is right answer. Next is dash is the exchange of computer stored messages by telecommunication. Telecommunication का इस्तेमाल करके कंप्यूटर में स्टोर्ड मैसेज को एक्सचेंज करते हैं, वो कौन सी टेक्नोलॉजी है आपकी? ई वेब, ई नेट, ईमेल या ई चार्ट। तो वो है आपकी ईमेल, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। ये ई का मतलब भी पूछ सकते हैं आपसे, तो आपको इसका आइडिया होना चाहिए। सब जानते हैं इलेक्ट्रॉनिकली हम मेल सेंड करते हैं तो इसे बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक ईमेल, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे यू पी आई पिन कितने अंक का होता है। यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपका ई गवर्नेंस सर्विसेज वाले चैप्टर से आ गया है ये। तो देखो यहाँ पे यू पी आई पिन की डिजिट्स एट होती है, सिक्स, फोर या सिक्स या फिर फोर। तो फोर या फिर सिक्स डिजिट्स में आप यू पी आई पिन set कर सकते हो। Next is R T G S pin का पूर्ण रूप क्या है। और यहाँ पे एक चीज़ और, यू पी आई की फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ठीक है। आर टी जी एस pin का पूर्ण रूप क्या है? आर टी जी एस की फुल फॉर्म क्या होती है? Real time gross sales, real time gross settlement, right time gross settlement या फिर नन। तो यहाँ पे है रियल टाइम में ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। नेक्स्ट, उमंग एप्लीकेशन को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? Ministry of electronics and I T, ministry of finance, ministry of H R D, human resource development या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पे ministry of electronics and I T is the right answer. Next is U T R का पूर्ण रूप क्या है? Unique transaction reference, unique transfer reference, universal transaction reference या फिर नन। तो यहाँ पे आंसर है unique transaction reference. U T R आपको पता है जब हम पेमेंट करते हैं तो आपको यू टी आर नंबर मिलता है, जो आपने ट्रांजैक्शन करी है उसका रेफरेंस नंबर जो कि यूनिक होता है उसे बोलते हैं यू टी आर। पी ओ एस का पूर्ण रूप क्या है? पी ओ एस को मैं डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ, आप देख लेना प्रीवियस क्लास के अंदर। Point of sale, post of sales, point of sold या फिर नन। तो पॉइंट ऑफ सेल होता है ये, ठीक है।
नेक्स्ट is, Bharat में सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक कौन सा है? S B I, B O B, Bank of Baroda, P N B, Punjab National Bank या फिर आई सी आई सी आई। तो वो है आपका एस बी आई, ठीक है, State Bank of India is the biggest commercial bank. Next, A T M जो आप यूज़ करते हो उसकी फुल फॉर्म क्या है? Automatic transfer mode, asynchronous transfer mode, asynchronous transfer machine या फिर ऑटोमेटेड टेलर मशीन। तो ये आपकी है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है, सब जानते हैं इसका answer. Next is R T G S का अधिकतम सीमा कितना है, मतलब आर टी जी एस की मैक्सिमम कितनी लिमिट है? Ten lakhs per day, ten lakhs per month या फिर वन लाख पर डे या फिर नो लिमिट। तो अधिकतम मतलब मैक्सिमम लिमिट आपकी है नो लिमिट, आप कितनी भी लिमिट सेंड कर सकते हो। नेक्स्ट is M banking क्या है? तो एम बैंकिंग में एम का मतलब क्या होता है? Managing banking, manage banking, mobile banking या फिर नेट बैंकिंग। तो नेट तो होगा नहीं बिल्कुल भी, जो कि एम है, तो answer is mobile banking. Mobile banking हमें करनी चाहिए ज़रूर से, लेकिन विद प्रिकॉशंस। यहाँ पे बहुत सारे क्या होते हैं, फ्रॉड होने के चांस रहते हैं। नेक्स्ट is R T G S लेन देन के लिए निर्धारित न्यूनतम और अधिकतम सीमा रुपयों में क्या है? मिनिमम और मैक्सिमम। न्यूनतम मतलब होता है मिनिमम और अधिकतम मतलब होता है मैक्सिमम। लिमिट कितनी है आपकी आर टी जी एस करने की? तो इसका आंसर क्या होगा? देखो, जो आपकी डिसाइडेड लिमिट है वो आपकी है दो लाख रुपए आपकी है कम से कम लिमिट, मिनिमम लिमिट दो लाख होनी ही चाहिए, और मैक्सिमम कितनी है आपकी? कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे option number C is correct. Next question देखते हैं क्या है। के वाई सी आप सब लोग जानते हो, के वाई सी करवाना बहुत ज़रूरी होता है। तो के वाई सी का मतलब क्या होता है? Know your customer, know your character, ऊपर दिए दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये होता है नो your customer. जिस भी बैंक में आप काम कर रहे हो, मतलब आप अगर बैंकर हो तो आपका काम है के वाई सी करवाना, और जो भी आपके कस्टमर्स हैं उनकी आपको के वाई सी करनी होती है, because customers की ऑथेंटिसिटी है या फिर नहीं है, वो इस देश के नागरिक है या फिर किसी और देश से आए हैं, अगर वो आ, आ, मतलब आतंकवादी वगैरह तो नहीं है, तो उनके बारे में पता करने के लिए आपको उनका पैन कार्ड, आधार कार्ड वगैरह रखना पड़ता है। तो इसे बोलते हैं के वाई सी, मतलब नो your customer, अपने बैंक अकाउंट को अपने आधार से जोड़ना। नेक्स्ट is T D S की फुल फॉर्म क्या होती है? तो टी डी एस एक टर्म है काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसकी फुल फॉर्म होती है time deposit scheme, total deposit scheme या फिर टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स या फिर नन। तो ये है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, ये इसकी क्या है full form. Next question is P P F का फुल फॉर्म क्या है? पी पी एफ की फुल फॉर्म क्या होती है, इनमें से देख लो। Person having pension facilities, public provident fund, permanent practitioners forum या फिर पेंशन प्लानिंग फंड्स। तो यहाँ पे option number B is correct, public provident fund. Next is cheque की वैलिडिटी कब तक रहती है? जो आपके चेक होते हैं उनकी एक वैलिडिटी होती है, वो कब तक रहती है?
तो देखो, जारी करने के चार महीने तक, तीन महीने तक, एक महीने तक या फिर लिमिट ही नहीं होती। तो तीन महीने तक, जिस डेट से आपका चेक बनाया गया है उस डेट से अगले तीन महीने तक आपका चेक वैलिड होगा, उसके बाद वो इनवैलिड माना जाएगा, उसके बाद आप उसे यूज़ नहीं कर पाओगे, चेक क्या हो जाएगा, बाउंस कर जाएगा, ठीक है। सी वी वी का पूर्ण रूप क्या है? सी वी वी आप सब लोग जानते हो कि आपके डेबिट कार्ड्स के पीछे होता है सी वी वी नंबर। तो ये क्या होता है? Card verification value, code for verification value, card value verification या फिर नन। तो इसकी फुल फॉर्म होती है कार्ड की वेरिफिकेशन वैल्यू, ठीक है। और कभी भी आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स किसी को नहीं बतानी है अपनी डेबिट कार्ड की, अपने इंटरनेट बैंकिंग की, because यहाँ पे रिस्क होता है। ए ई पी एस का पूर्ण रूप क्या है? ए ई पी एस की फुल फॉर्म क्या है? Aadhaar enabled payment system, Aadhaar enabled password system, account enabled payment system या फिर Aadhaar enabled payment system. Okay, ये दोनों ऑप्शंस आपके सेम हो गए, तो ऑप्शन नंबर डी भी और ए भी करेक्ट है आपके, ठीक है। आधार से इनेबल्ड करा हुआ पेमेंट का सिस्टम ए ई पी एस ये होता है, ठीक है। नेक्स्ट, यू पी आई क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, तो option number A is correct. Next is, निम्नलिखित में से किसने भीम ऐप को विकसित किया है? भीम आपकी एप्लीकेशन है, इसे किसने बनाया है? N P C I, R B I, I B M या फिर एस बी आई। तो इसे बनाया है एन पी सी आई ने, ठीक है, एन पी सी आई ने। एन पी सी आई की फुल फॉर्म मैंने पहले बता रखी है, आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में, अगर आप जानते हैं तो। काफ़ी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है ये, ठीक है, तो आप कमेंट में इसकी फुल फॉर्म बताएंगे ज़रूर से। मैंने ऊपर एक क्वेश्चन और दिया था, उसका आंसर भी आप देना, ठीक है। नेक्स्ट, भीम ऐप कितनी भाषाएं में है? मतलब जो भीम ऐप है आपका उसमें कितनी लैंग्वेजेस हैं? थर्टीन, फोर्टीन, ट्वेंटी टू या फिर एटीन। तो इसमें थर्टीन लैंग्वेजेस हैं। एम एम I D का पूरा नाम क्या होता है? Mobile money identify, mobile money identifier या फिर बोथ या फिर नन। तो यहाँ पे option number B mobile money identifier is correct. Next, Bharatiya reserve bank कब स्थापित हुआ? आर बी आई बैंक कब आपका स्थापित हुआ था? R B I bank, Reserve Bank of India, one April nineteen thirty five, ये वो डेट थी जब आपका आर बी आई एस्टैब्लिश हो गया था। नेक्स्ट is, क्या डायल करके यू एस एस डी सेवा का लाभ उठा सकते हैं? यू एस एस डी की फुल फॉर्म, फुल फॉर्म आपको मैं होमवर्क दे रही हूँ कुछ कुछ जो आपको याद करनी है ज़रूर से, आपके सिलेबस में ये है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है बताएंगे कमेंट में, ठीक है। कुछ आपको बता दी है, कुछ आपकी होमवर्क में है। तो क्या डायल करके आप इस सेवा का इस्तेमाल कर सकते हो? तो देखो यहाँ पे क्या है, स्टार नाइन नाइन हैश, इस नंबर को डायल करके आप यू एस एस डी सेवा को यूज़ कर सकते हो। अब ये होती क्या है, फुल फॉर्म क्या होती है आप बताएंगे। नेक्स्ट is, भारतीय रिजर्व बैंक आर बी आई का मुख्यालय कहाँ पर है? नागपुर, दिल्ली, मुंबई, भोपाल। तो यह है मुंबई के अंदर। इसका क्या मुख्यालय मतलब क्या होता है?
मतलब हेडक्वार्टर्स ऑफ आर बी आई कहाँ पर है? आपके मुंबई में है। नेक्स्ट is banking क्षेत्र में अधिक संख्या में चेकों के तेज निस्तारण में सहायता करता है, मतलब चेक्स को जल्दी जल्दी चेक करने में क्या हेल्प करता है? O M R, O C R, bar code reader या फिर एम आई सी आर। तो एम आई सी आर इसको हेल्प करता है। और आपने देखा भी होगा चेक के नीचे कुछ ब्लैक ब्लैक करके सिंबल से होते हैं, उसी को रीड करता है आपका एम आई सी आर। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म मैं यहाँ लिख देती हूँ, एक minute, magnetic ink, magnetic ink character recognition, character important है इसकी फुल फॉर्म, रिकॉग्नाइजेशन, ठीक है, रिकॉग्नाइजेशन, जस्ट अ मिनट, इस तरीके से, ठीक है। ओ एम आर क्या होता है? ऑप्टिकल मार्क रीडर, और O C R is optical character reader. और बार कोड आप जानते हो क्या होता है, जो आपके प्रोडक्ट्स के पीछे बार कोड होते हैं उसे रीड करते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट is भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, मतलब नेशनलाइजेशन कब हुआ था इसका? तो इसका आंसर है एक जनवरी nineteen forty nine is the right answer. Next is निम्नलिखित में से कौन सा आईओटी का अंग नहीं है? पार्ट ऑफ आईओटी कौन सा नहीं है? पीपल, प्रोसेस, कनेक्टिविटी या फिर सिक्योरिटी। तो सिक्योरिटी आईओटी का पार्ट नहीं होता है, ठीक है। Next, internet of things I O T का आविष्कार किसने किया? ठीक है, तो इसे बनाया किसने, इन्वेंटर कौन है या फिर फादर कौन है आईओटी के? तो बिल गेट्स है क्या, केविन एश्टन है क्या, स्टीव जॉब्स या फिर मैकडोनल्ड? तो ये तो है नहीं बिल्कुल भी, स्टीव जॉब्स बिल्कुल नहीं है। ये आपके किसके हैं? एप्पल के हैं। बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट, और केविन एश्टन ने आपके आईओटी को बनाया है, ठीक है। He was the क्या, inventor of I O T. Next is artificial intelligence का मतलब क्या होता है? अपनी सोच कंप्यूटर में रखना, या फिर अपनी बुद्धिमानी से की गई प्रोग्रामिंग, या फिर मशीन को बुद्धिमान बनाना, या फिर गेम खेलना। तो इसका मतलब होता है मशीन को बुद्धिमान बनाना, ठीक है। अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं एआई क्या होती है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेसिकली क्या होती है, एक मशीन है, उसको आप सोचने की शक्ति प्रोवाइड कर रहे हो यूजिंग प्रोग्राम्स। जिस तरीके से आपका ह्यूमन माइंड एक्शंस लेता है कंडीशंस को देख के, उसी तरीके से मशीन सोचे। जैसे कि आपका एलेक्सा है, एलेक्सा क्या करता है, आपके क्वेश्चंस के रिगार्डिंग आंसर देता है ना, आप जो पूछते हो वही आंसर बोलता है वो। ये नहीं कि अगर आप पूछोगे कि कलर कलर्स कैसे होते हैं तो वो ये नहीं बोलेगा कि मुझे नहीं पता, या वो ये बताएगा कि आइसक्रीम क्या होती है, नहीं, वो कलर्स के बारे में ही बताता है। तो यहाँ पे एआई का इस्तेमाल किया गया है, एक ऐसी मशीन, एक डम मशीन के अंदर हमने इंटेलिजेंस डाल दी है, इसे बोलते हैं मशीन को बुद्धिमान बनाना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है।
नेक्स्ट is, निम्नलिखित में से कौन सा मॉडल सर्वोत्तम सर्विस मॉडल के रूप में जाना जाता है? तो सास, आई ए एस और पास सारे ही आपके होते हैं क्या, best service models. S A A S मतलब सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये तीनों की definition. Software as a service, software को सर्विस की तरह प्रोवाइड करवाना। ये सर्विस मॉडल में तीन मॉडल होते हैं important. Next is I A A S, infrastructure as a service, infrastructure as a service, ठीक है, इसको कॉपी कर लेना। Last is PaaS, PaaS is platform as a service, platform provide करना, प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, ठीक है। तो option number D is correct. Next is I O T प्रणाली में मुख्य भाग क्या है? सेंसर है, नेटवर्क कनेक्टिविटी है, डेटा भंडारण, अनुप्रयोगों या फिर सब। तो सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है नेटवर्क में, कनेक्टिविटी भी चाहिए आपको, सेंसर भी चाहिए और आपको डेटा का बेस भी चाहिए, ठीक है, डेटाबेस चाहिए। तो all of these is correct. <clears throat> काफ़ी सारे क्वेश्चंस हो गए हैं, बस कुछ क्वेश्चन और रह गए हैं, फिर हमारे क्लास को वाइंड अप करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, निम्न में से क्या बिग डेटा से संबंधित है? तो देखो स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड। बिग डेटा के दो टाइप्स होते हैं। बिग डेटा आपका वो डेटा है जो बहुत ही लार्ज अमाउंट में रोज़ क्रिएट होता है, एवरी सेकंड होता है। जैसे कि मान लो आपके फेसबुक का डेटा, आपके जीमेल का डेटा, आपके इंस्टाग्राम का डेटा, गूगल का डेटा, ठीक है। तो ये बिग डेटा है जिन्हें हैंडल करने के लिए बड़े बड़े वेयर हाउस बने हुए हैं। फेसबुक के आप जानते नहीं हो कितने सारे वेयर हाउस है, हर एक कंट्री में बहुत सारे इनके क्या होते हैं वेयर हाउस, जहाँ से ये कंट्रोल करते हैं आपकी इंफॉर्मेशन को, डेटा को, ठीक है। तो बिग डेटा के अंदर दो टाइप्स होते हैं आपके, स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड। एक होता है स्ट्रक्चर्ड डेटा जिसका स्ट्रक्चर होता है स्ट्रक्चर्ड डेटा, एक होता है आपका अनस्ट्रक्चर्ड डेटा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा है? C is correct. ए और बी तो होगा नहीं क्योंकि दोनों इसमें आ गए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एंटीवायरस प्रोग्राम है? ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, एंटीवायरस कौन सा है इसमें से? नॉर्टन, एवेरा, क्विक हील या फिर सभी। तो सभी होते हैं, क्विक हील भी होता है, एवेरा भी होता है और नॉर्टन तो होता ही है। Next is H T T P S में एस का मतलब क्या है? तो एस का मतलब क्या होता है? सिक्योर। आपको एच टी टी पी की फुल फॉर्म पता है, लेकिन एस भी अब आ चुका है। और इसके अंदर क्या होता है? इसके अंदर होता है S S L layer, S S L layer जिससे आपकी सिक्योरिटी मेंटेन होती है। इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है secure socket layer, secure socket layer, S S L बोलते हैं इसको, ठीक है।
Next is big data analytics की विभिन्न विशेषताएं कौन कौन सी है? Open source, scalability, data recovery या फिर सभी। तो बिल्कुल सभी होती हैं बिग डेटा एनालिटिक्स की प्रॉपर्टीज़। वो ओपन सोर्स भी है, स्केलेबल भी है और डेटा की रिकवरी भी हो जाती है लॉस के वक्त। तो यहाँ पे all of these is the right answer. Next is निम्नलिखित में से कौन ए आई के निकटतम है? वायरिंग, ड्राइंग, मैथमेटिक्स या फिर फ्रेंच। तो आप जानते हो कि ए आई क्या होता है कि आप कैलकुलेशंस करके, मैथमेटिक्स करके, प्रोग्राम लिखकर एक मशीन के अंदर इंटेलिजेंस डालते हो, तो उसके लिए क्या चाहिए आपको? ऑब्वियसली मैथ्स चाहिए, तो मैथ्स इससे रिलेटेड है, ये फील्ड इससे रिलेटेड है। नेक्स्ट is निम्नलिखित में से कौन सबसे अच्छा ज्ञात सेवा मॉडल है? तो अगेन इसका आंसर बनेगा ऑल ऑफ the mention, सारे ही बेस्ट सर्विस मॉडल है। Software as a service, infrastructure as a service या फिर platform as a service, all are the best service models. Next is एक निश्चित पते पर किसी अब्यूज़र द्वारा बार बार एक ही ईमेल संदेश भेजना क्या कहलाता है? अगर कोई अब्यूज़र है, कोई गलत इंसान है जो बार बार एक ही ईमेल एड्रेस को टारगेट कर कर ईमेल्स रैंडमली सेंड करे जा रहा है करे जा रहा है, ठीक है, तो उसे आप क्या बोलोगे? ईमेल स्पूफिंग करना, ईमेल स्पैमिंग करना, ईमेल बॉम्बिंग करना या फिर इनमें से कुछ भी नहीं। तो उसे बोलेंगे ईमेल स्पैमिंग करना। वो स्पैमर है, ठीक है, वो एक ही टाइप की मेल्स बार बार आपको सेंड करे जा रहा है, ठीक है, एक ही एड्रेस पे। मेल्स आपकी डिफरेंट हो सकती है बट एड्रेस एक ही है, ठीक है। नेक्स्ट is निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर की जासूसी करता है और संबंधित सूचनाओं का आदान प्रदान करता है? तो कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आपके सिस्टम में आ जाता है और आपके सिस्टम के डेटा को दूसरे जो आपके जिसने भी इसे हैक किया है उसको सेंड करता रहता है, तो वो कौन होता है? स्पाईवेयर, वायरस, ट्रोजन हॉर्स या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो होता है आपका स्पाईवेयर। नाम से ही क्लियर है, स्पाई मतलब स्पाई कौन होते हैं? जो आपको जासूस दिखते हैं ना, वो होते हैं स्पाई, जो जासूसी करते हैं आपके डेटा की, ठीक है। आपको दिखते नहीं है सॉफ्टवेयर, ये ऐसे होते हैं, लेकिन ये अंदर ही अंदर आपके डेटा को यूज़ कर रहे हैं, उन्हें कहीं ना कहीं सेंड कर रहे हैं, ठीक है, मिसयूज होता है यहाँ पे। नेक्स्ट is email के माध्यम से बैंक डिटेल मांगना क्या कहलाता है? अगर कोई आपको ईमेल करके आपकी बैंक की डिटेल आपसे पूछे कि भाई अपना ईमेल, अपना जो भी है <clears throat> pan card number दे दो, ठीक है, अपने अकाउंट नंबर का पासवर्ड दे दो इंटरनेट बैंकिंग के लिए, तो अगर आपको कोई ऐसे डरा रहा है तो उसे क्या बोलोगे? Email spoofing, email spamming, hacking करना या फिर सभी? तो उसे बोलेंगे ईमेल स्पूफिंग। देखो आपको ना ये टर्म्स को याद करना पड़ेगा, याद क्या करना समझ जाओ। अगर आपको कोई भी बैंक के लिए फ़ोन करता है, सॉरी ईमेल करता है कि भाई बैंक से आपको ईमेल आ रही है, नकली आपको ईमेल बना के भेज दिया कि आप अपना पासवर्ड सेंड कर दो, आप अपना पैन कार्ड का नंबर भेज दो, आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, या फिर कुछ भी ईमेल की तरह आपको मिलता है तो उसे बोलते हैं ईमेल की स्पूफिंग करना। और अगर आपको एक ही ईमेल एड्रेस पे बार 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 मेल्स आए जा रहे हैं कॉन्टिन्यूसली तो उसे बोलते हैं ईमेल की स्पैमिंग। तो आपको इन टर्म्स को याद करना पड़ेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, इंक्रिप्शन तकनीक एक नेटवर्क डैश को बेहतर बनाती है, ठीक है। इंक्रिप्शन करने से क्या होता है, नेटवर्क की क्या बेहतर हो जाती है, ठीक है, परफॉर्मेंस, सिक्योरिटी, रिलायबिलिटी या फिर उसका कुछ भी नहीं। तो उसकी सिक्योरिटी बेटर हो जाती है। इंक्रिप्शन मतलब क्या होता है, आपका जो डेटा है, जो इंफॉर्मेशन है, वो अगर सेंडर है, ठीक है, वो रिसीवर को भेज रहा है, तो रिसीवर तक पहुंचने से पहले उसको बीच में कोई हैकर, कोई इंट्रूडर उसे मिसयूज़ ना कर ले, तो उसको हम क्या करते हैं, इनक्रिप्ट करते हैं, मतलब उसे किसी कूट भाषा में कन्वर्ट करते हैं जो कि आपको और आपके रिसीवर को ही पता है। एल्गोरिथम लगती है नो डाउट यहाँ पे, जैसे कि D E S algorithm, A E S algorithm, R S A algorithm, ये एल्गोरिथम लगती है, इंक्रिप्शन एल्गोरिथम होती है ये। तो इससे सिक्योरिटी बेटर होती है। जो भी इंट्रूडर बीच में आता है वो जो पढ़ता है ना डेटा, वो गलत होता है, मतलब वो उसे इंक्रिप्ट कर ही नहीं पाता, सॉरी उसे डिक्रिप्ट नहीं कर पाता। इंक्रिप्ट मतलब होता है उसे कन्वर्ट करना किसी कूट भाषा में, और डिक्रिप्ट मतलब होता है उस कूट भाषा से वापस से ओरिजिनल मैसेज में लेके आना। तो वो डिक्रिप्ट जब कर पाएगा जब उसे क्या पता होगा, जब उसे की पता होगी। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है की। एक की होती है जो सेंडर और रिसीवर ही जानते हैं। ताले की चाबी जो होती है ना, वो चाबी सिर्फ और सिर्फ सेंडर और रिसीवर के पास है। अगर चाबी नहीं होगी ताला खुल नहीं सकता, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर खतरे का वर्ग है? सॉलिसिटिंग करना, स्टॉकिंग करना, डॉस अटैक या फिर सभी। तो ये सभी आपके अटैक्स होते हैं, सॉलिसिटिंग, स्टॉकिंग, डॉस मतलब डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। तो ये सारे आपके अटैक्स हैं जो कंप्यूटर को खतरे में डाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is artificial intelligence के जनक कौन है? तो फादर ऑफ I O T आपने पढ़े Kevin Ashton, and father of A I कौन है? जॉन बार्डीन, जॉन के जैक किल्बी, ब्लेस पास्कल या फिर जॉन मैकार्थी। तो वह है जॉन मैकार्थी, ठीक है। जैक किल्बी किसके हैं? पढ़ाया मैंने आज ही, आई सी के हैं, ठीक है, आई सी के हैं। नेक्स्ट is कौन सा मालवेयर आपके कंप्यूटर के डेटा को इंक्रिप्ट कर देता है? अब देखो यहाँ पे कोई मालवेयर है जो आपके सिस्टम में आ गया और आपके डेटा को आपकी परमिशन के बिना इंक्रिप्ट कर दिया, मतलब उसे चेंज ही कर दिया, आप उसे रीड नहीं कर पा रहे हो अब। तो अब क्या होगा, आपको क्या करना पड़ेगा, उस बंदे से रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि भाई प्लीज़ इसको वापस सही कर दो, लेकिन वो इसको करने के लिए आपसे मांगेगा फिरौती, मतलब रैंसम। तो इसीलिए इसका आंसर है रैंसमवेयर, ठीक है।
तो रैंसमवेयर कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जिनकी हेल्प से कोई भी यूज़र आपके डेटा को क्या करता है, उसे ख़राब करने की ट्राई करता है, उसे इंक्रिप्ट कर देता है। मतलब आपकी इंफॉर्मेशन को उसने चुरा लिया और उसने उसे अपना बना लिया, चेंज कर दिया इसकी इंफॉर्मेशन को, मतलब जो भी था उसको इंक्रिप्ट कर दिया किसी और भाषा में। उस भाषा को आप नहीं पढ़ पा रहे हो, वो आपके लिए काम का नहीं है बचा अब, पर उसको वापस ठीक करवाने के लिए वो आपसे रैंसम मांगता है, मतलब फिरौती, कि आप मुझे इतना पैसा दो मैं आपको ठीक करके दे दूंगा। तो इसे बोलते हैं रैंसमवेयर। ये भी आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट is WhatsApp app के डेटा को सुरक्षित करने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है? तो व्हाट्सएप पे आप देखते भी होंगे लिखा होता है एंड टू एंड इंक्रिप्शन। क्या लिखा होता है? एंड टू एंड इंक्रिप्शन। इसका मतलब क्या है? सेंडर और रिसीवर के बीच में जो डेटा है वो इंक्रिप्टेड है, कोई और उसे नहीं पढ़ पाएगा। आप जानते हो अभी कुछ टाइम पहले व्हाट्सएप के इस प्राइवेसी इशू पे क्या हुआ था, काफ़ी बवाल हो गया था, क्योंकि वो अपनी जो अपनी पॉलिसीज है वो चेंज करने वाला था, इसलिए। तो यहाँ पे इंक्रिप्शन है इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट is blockchain technology क्या है? ब्लॉकचेन एक टेक्नोलॉजी का नाम है। ये क्या होता है basically? Distributed ledger on a peer to peer network, type of crypto currency, exchange या फिर सेंट्रलाइज्ड लेजर। तो ये डिस्ट्रीब्यूटेड क्या है, लेजर है on the peer to peer network, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट is, ये आपका I think last question होगा, यस। सेवा के रूप में सी ए एस एस के लिए क्या खड़ा है, मतलब इसका क्या मतलब है? C A S S compliance, computer, community या फिर कम्युनिकेशन। तो communication as a service, communication as a service is a full form of C A C A A S, ठीक है, सर्विस। तो काफ़ी लंबी क्लास थी आज, तो मैं बहुत थक गई हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो आपको लाइक करना है, प्लीज़ लाइक कर देना, जो मेहनत मैंने करी है उसको सफल कर देना, शेयर कर दो और सब्सक्राइब भी कर लो, अपने ग्रुप्स में भेज दे करो ताकि सब बच्चे आ जाएं, ठीक है। और अगर आपको गेस्ट पेपर लेना है, अब टाइम बहुत कम बचा है, तो आप ले सकते हैं in two hundred rupees, English और हिंदी लैंग्वेज में आंसर की के साथ हर मॉड्यूल के दो दो पेपर्स, जिसमें एग्जाम पैटर्न पे आपको क्वेश्चन पेपर मिलने वाला है, ठीक है। आप चाहो तो सिर्फ एक या दो मॉड्यूल के लिए भी सिंगल पेपर्स ले सकते हो, ठीक है, ये पॉसिबल है, आप इस पर बात करके पूरी बात कर लेना। तो आज की क्लास कैसी लगी ज़रूर से बताना कमेंट सेक्शन के अंदर, और कल हम मिलेंगे आपके मैराथन क्लास के साथ, और वो कौन से मॉड्यूल की होगी, वो आपकी होगी पाइथन की। एम थ्री are five के लिए मैराथन क्लास कल लेके आएंगे, एम थ्री are five के लिए आपके पाइथन के लिए, ठीक है।
तो कल पाइथन की तो और भी लंबी क्लास बनेगी मेरे ख्याल से, क्योंकि उसमें काफ़ी कुछ मेरे को समझाना भी है और करवाना भी है, ठीक है। देखो समझाने वाली चीज़ें जो है मैंने पढ़ा दी है सब कुछ, फंक्शंस कर लिए हमने, हमने ऑपरेटर्स कर लिए हैं, हमने लूप्स कर लिया है, हमने वेरिएबल्स समझ लिए हैं, ठीक है, इंडेक्सिंग स्लाइसिंग कर लिया है, टपल्स, लिस्ट, डिक्शनरी कर ली है, बेसिक पाइथन की जो टर्मिनोलॉजीज है वो समझ लिया है, इंटरप्रेटर क्या होता है ये समझ लिया। तो काफ़ी कुछ पाइथन में पढ़ चुके हैं। अब मुझे आपसे क्या चाहिए, रिजल्ट चाहिए। रिजल्ट कैसे मिलेगा, जब आप उन क्वेश्चंस को करोगे तो आपको अपने आप ही आंसर समझ में आने लग जाएंगे, ठीक है। तो आप प्रीवियस क्लास देख लेना पाइथन की, उसी के बाद आपको मैराथन समझ में आएगी, because उसके अंदर बहुत सारे आउटपुट वाले क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं जो आपको हेल्प करेंगे। जो बच्चे मांगते हैं ना आउटपुट वाले क्वेश्चन लेके आओ, वही उसके अंदर मिलेंगे आपको। तो आज की क्लास का फीडबैक ज़रूर देना, ठीक है। फीडबैक से क्या मिलता है मुझे, मोटिवेशन मिलता है, ताकि मैं आगे आपके लिए और भी अच्छी अच्छी क्लास लेके आ सकूं। फीडबैक इस बहुत ज़रूरी है कि कुछ कमी लगती है या आपको कैसा लगा क्लास लेके, तो आप बता सकते हो, ठीक है। आप मिलते हैं कल, अब थक गए हैं बहुत, ठीक है, तो कल मिलते हैं। All the best, thank you.